सभी लोगों का समय से जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए जी, कल प्रपोजल राइटिंग के कोर्स को हम आगे बढ़ाते हुए जानने का प्रयास करेंगे कि कैसे हम अपने प्रपोजल राइटिंग को काफ़ी इफेक्टिव बना सकते हैं। I think so सभी लोग जुड़ चुके हैं और आपके स्पीकर को सभी लोग टेस्ट कर लीजिएगा कि वॉइस आपके पास आ रही है नहीं आ रही है। प्रेमा जी अपने आप को एक बार अनम्यूट कीजिएगा। क्रांति जी अपने आप को अपना वॉइस कनेक्ट कीजिएगा प्लीज़। प्रेमा जी मुझे आपका परिचय दीजिएगा। आपके NGO का नाम मैंने आपको कल भी बताया था कि आपको अपनी NGO के नाम से लॉगिन करना है। कोई भी प्रतिभागी विदाउट NGO नेम से जो है लॉगिन ना करे। प्रेमा जी अपना परिचय दीजिएगा प्लीज़, अपना ऑडियो ऑन कीजिए। क्रांति मैम आपका ऑडियो कनेक्ट नहीं हुआ शायद अभी। I think so सभी लोग कनेक्ट हो चुके हैं। वॉइस प्रॉपरली सभी को मिल पा रही है?
हाँ सर, हाँ दादा।
Yes sir, yes.
बहुत बहुत धन्यवाद श्रीमान जी सभी को। माननीय अध्यक्ष महोदय, मैंने आपको को-होस्ट कर दिया है। इंटरनल असिस्टेंस के लिए वाग Education फाउंडेशन आपको को-होस्ट कर दिया गया है।
ओके।
सॉरी, इंटरनल हेल्प के लिए। अगर कभी भी लगे आपको कि मेरी वॉइस डिस्टर्ब हो रही है या आपको लगे कि कुछ डिस्टर्बेंस है टेक्निकली, तो आप मुझे जो है इन्फॉर्म कर सकते हैं। चलिए जी, अब बढ़ते हैं अपनी स्क्रीन की ओर।
ओके।
मैं अपनी स्क्रीन को आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। आज के कोर्स के अंदर चलते हैं हम। मेरी स्क्रीन शेयर हो रही है सर सबके साथ?
हाँ सर।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद श्रीमान जी कंफर्मेशन के लिए।
Advance workshop on proposal writing के आज डे टू में हम बात करने वाले हैं project formulation and proposal by NGOs. कैसे NGO अपने लिए प्रोजेक्ट फॉर्मुलेशन करता है और कैसे प्रपोजल राइटिंग करता है, इसकी टेक्निक यानी कि जो बेसिक रहता है उस बेसिक को आज हम सीखने वाले हैं। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए प्रपोजल होता क्या है। चलिए जी, <clears throat> प्रोजेक्ट का मीनिंग क्या होता है? A project in common uh, parlance, a plan with specific uh, specified objectives to be achieved within a specific time frame and with special resources. Special resources यानी कि निर्दिष्ट संसाधनों के साथ और within a specific time frame, एक समय सीमा के अंतर्गत किसी भी उद्देश्य की पूर्ति करने को ही प्रोजेक्ट कहा जाता है। With reference to NGOs, a project is means to bring certain desirable changes in the conditions of a target group within a specific time period and cost. गैर सरकारी संगठनों के संदर्भ में एक परियोजना, सर डिस्टरबेंस कहाँ से क्रिएट हो रही है? अपने आप को प्लीज म्यूट कर लीजिएगा। चलिए जी, एक परियोजना आम बोलचाल में एक निर्दिष्ट उद्देश्यों के साथ एक योजना है जिसे एक निर्दिष्ट समय सीमा के अंतर्गत एक निर्दिष्ट समय, समय सीमा के भीतर और निर्दिष्ट संसाधनों के साथ प्राप्त किया जाना, यानी कि कोई भी आ, हमारा एक टारगेट होता है, हमारा एक उद्देश्य होता है कि भाई हमें ये काम कंप्लीट कर लेना, उसके लिए हम एक टाइम बाउंड कर देते हैं और उसके लिए हमारे पास संसाधन भी जो है वो आ, आ, सीमित होते हैं। उन सीमित संसाधनों में उस पर्टिकुलर टारगेट को अचीव कर लेना एक एक डिफाइंड टाइम फ्रेम के अंदर, इसे प्रोजेक्ट कहा जाता है। गैर सरकारी संगठनों के संदर्भ में एक परियोजना एक निर्दिष्ट समय अवधि और लागत के भीतर लक्षित समूह की स्थितियों में कुछ वांछनीय परिवर्तन लाने का एक साधन है। चलिए जी, लक्षित समूह क्या होते हैं? जो हमारा टारगेट एरिया होता है, है ना। हम किसी भी एक टारगेट ग्रुप को अचीव करते हैं ना भाई, आ, हमने ये टारगेट ग्रुप लिया, हम इसके ऊपर वर्क करेंगे। देखिए, अगर मैं प्रोजेक्ट की बात कहूं तो सरल शब्दों में ये है डॉक्यूमेंट्री परिभाषा, है ना, जो बुक्स में लिखी मिलती है हमें। लेकिन अगर मैं कॉमन वर्ड्स में कहूं, हम अपने आसपास के परिक्षेत्र में जब किसी समस्या को आइडेंटिफाई कर लेते हैं, उस समस्या को आइडेंटिफिकेशन करने के बाद हम बात करते हैं उसके रिसोर्सेज पर, यानी कि वो संस्था, सॉरी, वो जो प्रॉब्लम है वो कहाँ से जनरेट हुई, उसका कारण क्या है, है ना, वो जो कारण है उनको कैसे खत्म किया जा सकता है, उसके लिए सीमित संसाधनों में हम कैसे उस चीज को खत्म कर सकते हैं। देखिए, आपने देखा होगा गवर्नमेंट जब कहीं भी रोड बनाती है, रोड साइड कंस्ट्रक्शन करती है, तो वहां पर एक योजना निकालती है आपकी ग्रीन हाईवे के नाम से, है ना। अब ग्रीन हाईवे योजना के अंतर्गत क्या होता है, जो राज राष्ट्रीय राजमार्ग हैं या राष्ट्रीय राजमार्ग हैं, उनके दोनों साइड या बीच की साइड, या कई बार बीच की और दोनों साइडें भी कंप्लीट ली जाती हैं, यानी कि मिडल एंड साइडवेज दोनों ली जाती हैं, left and left side right side. उसमें प्लांटेशन के लिए गवर्नमेंट कहती है, लेकिन ये काम आपने देखा होगा गैर सरकारी संगठनों को दिया जाता है। क्यों? उसका कारण क्या है? क्योंकि गैर सरकारी संगठन उस पर्टिकुलर काम को सीमित संसाधनों में कंप्लीट कर देगा, यानी कि जब हम सीमित संसाधनों पे वर्क करते हैं तो हमारा वो काम बहुत ज्यादा कॉस्ट इफेक्टिव हो जाता है। गवर्नमेंट चाहे तो उसको एक टेंडर वाइज जो है प्राइवेट कंपनी को दे सकती है। वो प्राइवेट कंपनी जो है प्राइवेटली अपना मटेरियल परचेज करके लाएगी, यानी कि पेड़ पौधे जो भी हैं, खाद वगैरह या जो भी ट्री गार्ड्स हैं वो परचेज करके लेके आएगी और एक पेड लेबर के माध्यम से उसको जो है प्लांट करवा सकती है। लेकिन वो प्राइवेट कंपनी को इसीलिए काम नहीं दिया जाता है क्योंकि संस्था संस्थाओं के पास जो है ना वॉलंटियर्स होते हैं जो समाज सेवा के उद्देश्य से संस्था के साथ जुड़े होते हैं, और संस्था जब कोई भी काम करती है उसको व्यापक पैमाने पर करती है। आपने देखा होगा बहुत सारी संस्थाएं जो है प्लांटेशन वर्क में इन्वॉल्व होती हैं, यानी कि उनके यहाँ पर चौबीस घंटे नर्सरी का काम चलता रहता है। तो ऑब्वियस सी बात है कि जब उन्हें ऐसा कोई प्रोजेक्ट मिलता है तो उनके लिए बड़ा कॉस्ट इफेक्टिव हो जाता है, उसका टेंडर भरना, उसके लिए अपनी कोटेशन डालना बड़ा ईजी हो जाता है, क्योंकि उनके पास जो कॉस्ट है वो बड़ी नॉर्मल आती है जब वो खुद नर्सरी पे वर्क कर रहे होते हैं। तो ऑब्वियस सी चीज है, मैं सिर्फ एक परिभाषा एक बता रहा हूँ, परियोजना का अर्थ बता रहा हूँ कि ऐसी कोई भी योजना, आ, मैं एक और उदाहरण आपको देता हूँ। मान लीजिए हम आप हम और आप या आपकी कोई भी संस्थान आपके आसपास के क्षेत्र का सर्वे करती है, है ना। हमने कोई एक एक दो गांव को टारगेट किया, उन गांवों में जाने के बाद हमने वहां पर कुछ उद्देश्यों के साथ हम वहां गए। हमारा उद्देश्य है शिक्षा, स्वास्थ्य, है ना, आजीविका। अब मान लीजिए हम डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक के साथ गए, हमने वहां पर देखा कि किस चीज में लोगों को समस्याएं ज्यादा है। अब मान लीजिए हमें वहां पर जो है आजीविका में हमें कोई कमी दिखी, कोई त्रुटि दिखी हमें वहां पर कि भाई लोग जो है आजीविका ढंग से नहीं कर पा रहे हैं, उसका कारण क्या है। ठीक है, हम फिर बात करते हैं उसके कारणों पर। वहां आसपास कोई कंपनियां नहीं है, है ना, या हमने देखा कि भाई वहां पर जो है ट्रांसपोर्टेशन बड़ा महंगा पड़ता है अगर लोग घर पे काम लगाना चाहें तो, है ना, या फिर वहां पर आसपास कोई इंडस्ट्रियल एरिया नहीं है, है ना, या वहां के लोग काम करना नहीं चाहते, या वहां के लोगों को कोई काम दे नहीं रहा कंपनियों में। बहुत सारे कारण हो सकते हैं। ठीक है, कई बार कारण जन्मजात भी होते हैं। आपने देखा है एक भिखारी जो होता है, जो बेगर होता है, वो मोस्टली उसकी कई पीढ़ी जो है बेगिंग के काम में ही निकल जाती है। कई लोग होते हैं, जैसे हम देखते हैं मिस्त्री वगैरह को, जो लेबर क्लास पर्सन होता है, वो एक मिस्त्री अपने बच्चे को राजमिस्त्री बनाना चाहता है, इससे ऊपर वो कभी पायलट बनाने की नहीं सोचता। तो उसकी भी जो है जिंदगी निकल जाती है दूसरों के घरों की चिनाई करते हुए, और उनके संतानों की जिंदगी भी इसी काम में निकल जाती है। लेकिन जब कभी ऐसी कोई आर्थिक आपदा आती है, कोई ऐसी दैवीय आपदा आती है, जैसे अभी को, कोविड कॉल आया था, तो उस दौरान क्या था, इन लोगों के पास खाने के संसाधन कम पड़ गए थे। तो ऐसी किसी भी समस्या को जो है ना, अब इस समस्या को आप क्या कहेंगे, जन्मजात भी कह सकते हैं आप ये, है ना। तो कई बार ये समस्याएं जो है ना वो जन्मजात भी हो सकती हैं। कई बार लैंग्वेज प्रॉब्लम होती हैं, बहुत सारी दिक्कतें होती हैं लोगों को। तो किसी भी दिक्कत को हम आइडेंटिफाई करते हैं और उस प्रॉब्लम को जब हम रिजॉल्व करने के लिए एक पर्टिकुलर टाइम फ्रेम के अंदर और पर्टिकुलर जो है अपने स्पेसिफिक आइटम्स के साथ, स्पेसिफिक जो है हम रिसोर्सेज के साथ जब उस पर वर्क करते हैं और उस समय सीमा के भीतर हम जब उस काम को कंप्लीट कर देते हैं तो वो एक परियोजना कहलाता है, या हम वैसा करने का प्लान करते हैं तो वो परियोजना कहलाता है। यहाँ तक का टॉपिक क्लियर है अभी सभी को कि परियोजना या प्रोजेक्ट किसे कहते हैं?
हाँ सर।
चलिए जी आगे बढ़ते हैं। प्रोजेक्ट फॉर्मुलेशन, परियोजना का सूत्रीकरण। The process of project formulation involves, परियोजना की प्रक्रिया, निर्माण की प्रक्रिया में क्या-क्या चीजें शामिल होती हैं। पहला होता है प्रोजेक्ट के लिए आइडिया। प्रोजेक्ट के आइडिया को ध्यान में रखते हुए प्रोजेक्ट की प्लानिंग करी जाती है। वित्तीय बाधाओं के भीतर संसाधनों के आवंटन के लिए परियोजना को प्राप्त होने वाली प्राथमिकता निर्धारित करने के लिए तुलनात्मक मूल्यांकन। अब ये लाइन जो है कहने को और सुनने को बड़ी इजी लगी होगी, लेकिन इसके अंदर बहुत बड़ा सार छिपा हुआ है। वित्तीय बाधाओं के भीतर संसाधनों के आवंटन के लिए परियोजना को प्राप्त होने वाली प्राथमिकता निर्धारित करने के लिए तुलनात्मक मूल्यांकन। अब देखिए यहाँ पर अगर हम इसको इंग्लिश में, जो जिन लोगों को इंग्लिश समझ में आती है वो लोग एक बार इस लाइन को इंग्लिश में देखिएगा। Comparative appraisal for determining priority of the project should receive for all location of the resources within the financial constraints. देखिए क्या होता है कि हमारी जो परियोजना है उसमें जो वित्तीय बाधाएं आ रही हैं उसमें उनको जब हम आवंटित करते हैं, यानी कि हमारे पास मान लीजिए एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम आ गई हमारे पास कि भाई ये इस प्रॉब्लम पे हमें वर्क करना है, उसके लिए हमने अपने संसाधन सुनिश्चित कर दिए और उसके लिए देखिए अब ऑब्वियस सी बात है संसाधन हमारे पास जो है लिमिटेड होते हैं, तो ऑब्वियस सी बात है हमारे पास फंड्स की कमी है। तो फंड्स की जो हमारे पास कमी होती है उसको हम कई कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। याद रखिएगा कभी भी आपका प्रपोजल सिंगल पर्सन ओरिएंटेड नहीं होना चाहिए। सिंगल एजेंसी ओरिएंटेड प्रोजेक्ट कभी भी आप सबमिट करते हैं वो रिजेक्शन में ही जाए। बड़ी प्रैक्टिकल चीज, ये बड़ी गहरी चीज है, इसको ध्यान से समझिएगा। जब भी आप अपना प्रपोजल, प्रपोजल लिखते हैं तो वहां पर जो आपकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं वो पर्टिकुलरली एक फंडर के या एक डोनर के ऊपर डिपेंडेबल नहीं होनी चाहिए। उसमें आप डिफरेंट डिफरेंट वो डालेंगे, आप संसाधन डालेंगे अपने। मान लीजिए आप पब्लिक फंड पे भी उसमें वर्क करेंगे, भाई पब्लिक फंड का इतना परसेंट हम पब्लिक फंड सोच रहे हैं इससे हो जाएगा, है ना, इतना परसेंट हम किसी और कंपनी से उठाएंगे, इतना परसेंट हम किसी गवर्नमेंट योजना से निकाल लेंगे, इतना परसेंट हम लोगों के सहयोग से निकाल लेंगे, और बाकी का बचा हुआ इतना परसेंट हमें आपसे चाहिए।
तो जिसको हम टैग कर रहे होते हैं उसे हम उस प्रोजेक्ट का जो मैक्सिमम कॉस्ट होती है वो देते हैं। मैक्सिमम कॉस्ट का मतलब अबाउट मोर देन सेवेंटी परसेंट से लेकर और एट्टी परसेंट, नाइन्टी परसेंट तक, नाइन्टी परसेंट तक भी होता है कई बार, ठीक है। तो seventy two ninety percent cost जो है हम उस पर्टिकुलर फंडिंग एजेंसी के ऊपर शो आउट करते हैं कि भाई ये हमें सहायता आपसे चाहिए, और बचा हुआ जो thirty to ten to thirty percent है उसके लिए हम अपना मूल्यांकन भी करते हैं। देखिए कई बार क्या होता है, कई प्रोजेक्ट के अंदर एक, एक क्राइटेरिया दिया होता है कि भाई आपका सेल्फ कंट्रीब्यूशन होना चाहिए टेन परसेंट। अब अगर सेल्फ कंट्रीब्यूशन टेन परसेंट है, दैट मीन्स कि ninety percent funding agency fund करेगी आपको, है ना। तो ये तो होगी टेन परसेंट वाली कैटेगरी। अब कई बार क्या होता है कि हम एनोमेसली, यानी कि हम आ, कोई प्रपोजल के लिए हमसे कॉल अपॉन लेटर नहीं मांगा गया है, कोई आ, आ, जो है रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल नहीं मांगा गया, आरएफपी नहीं मांगा गया, हमने क्या किया, डायरेक्टली एक अपना प्रपोजल टाइप किया और हमने जो है आइडिया कंपनी को भेज दिया। तो आइडिया कंपनी को जब हम प्रपोजल भेजेंगे तो वहां पर हम 90 परसेंट और 10 परसेंट का रेशियो नहीं रखेंगे, क्योंकि उन्होंने कोई कॉल हमसे नहीं की थी कि भाई आप अपना प्रपोजल सबमिट करें। हमने एक फंडिंग एजेंसी को देखते हुए भाई हमारे क्षेत्र में काम कर रही है, उस पर्टिकुलर फील्ड में काम कर रही है जिस पर्टिकुलर फील्ड का हमारा प्रोजेक्ट है, तो हमने अपनी इच्छा से उसके पास प्रोजेक्ट भेजा है, तो उसको ये शो नहीं करना है कि हम बिल्कुल आपके ऊपर डिपेंडेंट हैं। तो वहां पर क्या होता है, टेन परसेंट सेल्फ कंट्रीब्यूशन हुआ, फिर पब्लिक फंड का हम सारा ले सकते हैं या अदर सोर्सेज जो हमारे डोनर सोर्सेज हैं उसका सारा दिखाकर हम तीस से चालीस परसेंट दिखा देते हैं खुद का निवेश, यानी कि जो हमारे सपोर्टर्स हैं, डोनर्स हैं, उनके सपोर्ट से हम चालीस परसेंट कंप्लीट कर लेंगे, साठ परसेंट हमें आपसे चाहिए। तो ये दोनों चीजें अलग अलग रहेंगी, याद रखिएगा। जब आप आरएफपी भेजते हैं, रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल डालते हैं, जब आप आरएफपी डालते हैं तो वहां पर आपको नाइन्टी इस टू टेन की रेशियो लेकर चलनी है। कभी भी टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट को आपकी एस्टिमेटेड प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट कॉस्ट या जो है कॉल कॉस्ट नहीं देनी है। आपसे पूछा जाता है भी आप संस्थान से कितना वित्तीय सहायता चाहते हैं, आपने प्रोजेक्ट बना दिया दस लाख रुपए का और आपने वित्तीय सहायता कितनी चाहते हैं आप सेक्सरिया फाउंडेशन से, तो आपने उसमें लिख दिया दस लाख रुपए। तो दस लाख का आपका टोटल प्रोजेक्ट है, पूरा का पूरा दस लाख उससे डिमांड नहीं करना है। यहाँ पर एटलीस्ट टेन परसेंट का सेल्फ कंट्रीब्यूशन आपका रहना ही चाहिए। तो वित्तीय बाधाओं के भीतर संसाधनों के आवंटन के लिए परियोजना को प्राप्त होने वाली प्राथमिकता निर्धारित करने के लिए तुलनात्मक मूल्यांकन। इसका मतलब क्या हुआ, अब हमने क्या किया था, अपनी वित्तीय जो परियोजना है उसको कैसे आवंटित किया, हमने सिक्सटी परसेंट डाल दिया जो मेन फंडिंग एजेंसी जिसको हम प्रोजेक्ट भेज रहे हैं, ट्वेंटी परसेंट हमने पब्लिक को डाला है ना, टेन परसेंट हमने सेल्फ कंट्रीब्यूशन डाला है, या जिस हिसाब से हमने आवंटित किया था, तो वहां पर सबसे ज्यादा प्राथमिकता हमें किसे देनी है उसके हिसाब से हमें उसका जो है मूल्यांकन डालना। तो हमने यहाँ पर प्राथमिकता किसको दी, जिसको हम भेज रहे हैं अभी, किसको दी हमने प्राथमिकता? जिसको हम भेज रहे हैं अभी, तो वहां पर हमने इसको सिक्सटी परसेंट डाल दिया। ट्वेंटी परसेंट हम डाल के चलेंगे किसको? पब्लिक को, जिस पब्लिक के लिए, जिस पर्टिकुलर क्षेत्र के लिए हम काम करें, जिस पर्टिकुलर कम्युनिटी के लिए हम काम करें, उस कम्युनिटी से भी आपको जो है हेल्प लेनी होती है। याद रखिएगा, काफी सारे लोग कहते हैं सर मैं फलाना प्रोजेक्ट पे काम कर रहा हूँ या फलाना योजना मेरी यहाँ संस्था चला रही है, वो हम खुद अपनी जेब से कर रहे हैं। जेब से करने के लिए संस्था कभी नहीं होती, याद रखिएगा। और किसी भी प्रोजेक्ट, किसी भी एक्टिविटी के अंदर आप टोटल कॉस्ट का ट्वेंटी परसेंट से अधिक अपनी जेब से या अपने मेंबर से नहीं लगा सकते, अपने ग्रह से आप नहीं लगा सकते। ये चीज क्लियर है सभी को? आप ट्वेंटी परसेंट से अधिक इन्वेस्टमेंट अपनी सेल्फ इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते हैं। अगर आपको किसी की दस रुपए की जरूरत पूरी करनी है तो that means कि आप अपनी जेब से एक रुपया निकालिए, एक रुपए की सहायता अपने जो एफिलिएटेड मेंबर्स हैं, यानी कि जो आपके कार्यकारिणी के सदस्य हैं या आपके जो डोनर मेंबर, जो मेन मेंबर्स हैं संस्था के, आप उनसे एक रुपए की सहायता लीजिए। दो रुपए की सहायता आप संस्था के नाम से लगा सकते हैं, बाकी के आठ रुपए आपको पब्लिक फंड से ही दिखाने होते हैं। ये चीज ध्यान रखिएगा। अगर हम ये कहते हैं कि जी ये दस रुपए का काम मैंने किया और वो दस रुपए मैंने अपनी जेब से खर्च कर दिए, that is not called a project, not called a activity, that will not called a programme. ना वो प्रोजेक्ट कहा जाएगा, ना प्रोग्राम कहा जाएगा, ना वो एक्टिविटी कही जाएगी। क्योंकि अगर निजी खर्चे को किसी की भलाई में लगाने को अगर हम प्रोजेक्ट कह सकते, तो मेरे ख्याल से हर एक पिता अपनी बेटी का कन्यादान करता है। क्या वो अपने आप को लिखना शुरू कर देगा मैंने इतने कन्यादान करे? नहीं ना। हमें नहीं पता कि सामने वाले ने जो कन्यादान करा, हो सकता है उसके चाचा ताऊ की बेटी रही हो, आपने जिसको राशन बांटा हो सकता है वो आपका रिश्तेदार रहा हो। अगर सब कुछ आप अपनी जेब से कर रहे हैं, देखिए पब्लिक के अंदर कौन डालता है, पब्लिक अपील कौन करता है? जब हम किसी को नहीं जानते हैं मोस्टली हम उसके लिए ही पब्लिक अपील करते हैं। इस बात से कितने लोग एग्री करते हैं, एक बार हैंड रेज कीजिएगा प्लीज। मैं एक बार देखना चाहूंगा कि आप लोग अभी जिंदा हैं या नहीं हैं।
यस सर, सही, आप सही कह रहे हैं सर।
देखिए, हम पब्लिक अपील तभी डालते हैं जब हम सामने वाले व्यक्ति से अपरिचित होते हैं, है ना। हम कभी खुद के लिए नहीं मांगते, ध्यान रखिएगा, संस्था कभी खुद के लिए नहीं मांगती है, संस्था हमेशा दूसरों के लिए पब्लिक अपील करती है। और यकीन मानिए, अगर मेरे मामा की लड़की की शादी है तो क्या मैं पब्लिक कैंपेन डाल दूंगा कि मेरे मामा की लड़की की शादी है, लोग सहायता करें? और क्या लोग उसको कंसीडर करेंगे? नहीं ना। संस्था का मतलब होता है दूसरों की सहायता करना, गैर निमित्त की, है ना। ये सब निमित्त में कहलाएंगे, जो हमारे रिश्तेदार, हमारे जान पहचान के लोग हैं, वो सब निमित्त में कहलाएंगे। गैर निमित्त लोगों की सहायता करने को जो है संस्था का कार्यभार में डाला जाता है। ऐसे तो हम पता नहीं कि अपने पड़ोसी को हम जो है हेल्प कर देते हैं। कभी आपने देखा किसी भी संस्था के पोस्ट में कि भाई मैंने आज अपने पड़ोसी को एक कटोरी चीनी दी?
वो भी तो समाज सेवा है ना एक तरीके की, भाई आपने अपने पड़ोसी की हेल्प कर दी है तो। लेकिन कभी किसी ने अपनी पोस्ट में डाला ऐसा? नहीं डाला। क्यों? उसका यही कारण है कि हम जब एक निमित्त के लिए वर्क करते हैं तो वो सोशल वर्क में काउंट नहीं होता है, गैर निमित्त के लिए वर्क करना होता है, यानी कि जिसको हम नहीं जानते हैं। और जब हम अगर मान लीजिए मुझे किसी, मुझे लग रहा है भाई किसी व्यक्ति की दस रुपए की जरूरत है, तो दो रुपए मैं सिर्फ अपनी जेब से लगाऊँगा, बाकी बाकी के आठ रुपए के लिए मैं पब्लिक अपील करूँगा, और बाकी के आठ रुपए या पाँच रुपए या सात रुपए जो भी पब्लिक से कलेक्ट होते हैं, ठीक है, उसको दिखाते हुए, यानी कि अब मेरे पास क्या है, डोनर का डाटा भी है, पाँच या सात या दस या आठ जो भी डोनर मुझे मिले, है ना, और साथ साथ मेरे पास बेनिफिशियरी डाटा भी है। और यकीन मानिए, आप जब अपने संस्था में कोई भी प्रोग्राम दिखाते हैं अपनी NGO प्रोफाइल के अंदर, अभी शायद सभी संस्थाओं ने अपनी अपनी NGO प्रोफाइल बनने के लिए दे दी होगी, है ना, तो NGO प्रोफाइल जब आप अपना दिखाते हैं ना, एक्टिविटी प्रोफाइल जब आप दिखाते हैं या अपने प्रोग्राम की कोई आप रिपोर्ट बनाते हैं, तो वहां पर बेनिफिशियरी डाटा के साथ साथ आपके डोनर का डाटा भी देना अनिवार्य होता है। और अगर आप अपनी प्रोफाइल के अंदर वो चीजें लगाकर चलते हैं तो यकीन मानिए कि प्रोजेक्ट आपके हाथ से कहीं नहीं गया, क्योंकि वहां पर आप बड़े क्रिस्टल क्लियर दिखाई देते हैं। यकीन मानिए मानिए इन क्लासेस के अंदर हम बिल्कुल प्रोफेशनल वे में सीखेंगे। अगर आपने आज तक Rashtriy NGO Mahasangh के माध्यम से बहुत सारी संस्थाओं ने मुझसे प्रोजेक्ट Proposals बनवाए हैं, ठीक है, शायद ही आज तक मेरे पास कोई ऐसा व्यक्ति नहीं आया जिसने ये कहा कि सर आ, मेरे पास इंक्वायरी आई थी या आ, मेरा प्रोजेक्ट कंसीडर हुआ था लेकिन प्रपोजल में कमी थी। आपके डॉक्यूमेंट में कमी हो सकती है, आपके प्रोफाइल में कमी हो सकती है, प्रपोजल में कमी नहीं मिली। क्यों? क्योंकि हम बड़ी गहराई से उस पर काम करते हैं। वही गहराई मैं आपको आज सिखाऊंगा कि किस गहराई से हमें प्रपोजल जब हम लिखते हैं ना, तो किस गहराई से हमें उस पर काम करना होता है। तो यहां पर वित्तीय बाधाओं के भीतर संसाधनों के आवंटन के लिए परियोजना को प्राप्त होने वाली प्राथमिकता निर्धारित करने के लिए तुलनात्मक मूल्यांकन करना होता है हमें, ठीक है जी। प्रोजेक्ट आइडिया को ध्यान में रखते हुए हमें प्लानिंग करनी होती है कि हमारा प्रोजेक्ट आइडिया क्या है, है ना। तो इसके हिसाब से हमें प्रोजेक्ट फॉर्मुलेशन यानी कि परियोजना का ये सूत्रीकरण होता है, ठीक है जी। आगे चलते हैं। परियोजना निर्माण का अभ्यास यह सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक है कि परियोजना तकनीकी रूप से मजबूत, आर्थिक रूप से व्यवहार्य। देखिए आर्थिक रूप से भी मजबूत लिख सकता था ना मैं यहां पर, आर्थिक रूप से मजबूत क्यों नहीं लिखा? क्योंकि कभी भी एक संस्था आर्थिक रूप से मजबूत कभी नहीं हो सकती, याद रखिएगा। आर्थिक रूप से व्यवहार्य हो सकती है, यानी कि व्यवहारिक रूप से, यानी कि ठीक है जी काम हो गया निकल जाएगा, श्योर नहीं होता है कि हो ही जाएगा, व्यवहार्य होता है भाई ठीक है लिया है तो हो ही जाएगा, ठीक है। आर्थिक रूप से व्यवहार्य और सामाजिक रूप से वांछनीय होता है, है ना।
और दाता या प्रायोजक निकाय, देखिए यहाँ पर दो शब्द हैं, फंडिंग एजेंसी और डोनर। फंडिंग एजेंसी को कहा जाता है प्रायोजक निकाय हिंदी के अंदर, याद रखिएगा, स्पॉन्सरिंग बॉडी जिसे हम बोलते हैं ना, प्रायोजक निकाय, और डोनर को दाता बोलते हैं ना। तो थोड़ा सा इन शब्दों को आप ध्यान रखिएगा। तो निकाय के समग्र आर्थिक उद्देश्यों के अनुरूप है। The exercise of project formulation is necessary to ensure that the project is technically sound. आपका जो प्रोजेक्ट है वो टेक्निकली साउंड होना चाहिए, इकोनॉमिकली वायबल होना चाहिए एंड सोशली डिजायरेबल होना चाहिए। देखिए सोशली डिजायरेबल होना भी बहुत जरूरी है। अब मैं एक योजना लेके चलूं कि नहीं यार मुझे तो यहाँ पर ना डंप यार्ड बनाना है, लेकिन लोग नहीं चाहते भैया, उन्हें पता है मैं अच्छा काम कर रहा हूं, मैं वेस्ट मैनेजमेंट कर रहा हूं, डंप यार्ड बनाऊंगा, लेकिन वहां के लोग सोशली डिजायर नहीं कर रहे हैं उस चीज को, सामाजिक रूप से उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। उन्हें पता है कि यहाँ पर अगर डंप यार्ड बनेगा तो हमारे यहीं बदबू आया करेगी रोज। तो सोशली डिजायरेबल भी होना आपका प्रपोजल जरूरी है। जब भी आप कोई प्रोजेक्ट डिजाइन करते हैं, कोई प्रोजेक्ट की आइडिया आप जो है शुरू करते हैं, तो वहां पर यह भी देखना होता है कि लोग उसको प्रेफर कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। And fits within the overall economic objectives, जो भी ओवरऑल इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स हैं आपके उसमें भी फिट होना चाहिए। ठीक है, ऐसा ना हो, आ, मैं अगर बात करता हूं, एक उदाहरण मैं आपको दे देता हूं। अगर मैं किसी गांव के अंदर जल की समस्या को खत्म करने के लिए हर घर में नल लगवा दूं, खुद जो बोरिंग बोरिंग होती है, बोरिंग करवा के नल लगवाऊं, वो आप उसको इकोनॉमिकली जो है फिट कह सकते हैं, या फिर एक बाहर टंकी लगवाकर और सभी के घरों में सप्लाई देना वो एक इकोनॉमिकली साउंड होगा। दोनों में अंतर समझिए आप। हर घर में बोरवेल करवाना बहुत ज्यादा खर्चे खर्चीला होता है, उससे भी हर घर में पानी आएगा, लेकिन वही पानी एक बड़े स्रोत के माध्यम से, यानी कि एक बोरवेल के माध्यम से ऊपर टंकी में पहुंचाना और टंकी से फिर घरों में फिटिंग दे देना, वो इकोनॉमिकली साउंड है। तो यहां पर इकोनॉमिकली जो है फिट होना चाहिए, वो याद रखिएगा। और कहां पर फिट होना चाहिए, साथ साथ क्या होता है, देखिए कई बार क्या होता है, स्पॉन्सरिंग बॉडी जो होती है आपकी या डोनर बॉडी होती है ना, वो कहती है कि हम इस काम के लिए इतना बजट दे सकते हैं। तो आपका जो प्रोजेक्ट होता है वो उनके इकोनॉमिकली जो ऑब्जेक्टिव्स हैं ना उसमें भी फिट होना चाहिए। जैसे अभी मैं रिसेंट की बात करूं तो लास्ट ईयर जब हम रोड सेफ्टी Advocacy के प्रोजेक्ट लगा रहे थे तो काफी लोगों ने मुझे बताया कि सर हमने भी प्रोजेक्ट ये सबमिट किया था, एक बार स्टेटस चेक कर लीजिए। मैं कहा भाई जहां से करवाया था आप वहां से चेक करवा लीजिए। कि सर आपसे जुड़े हुए हैं तो ठीक है। मैं कहा अच्छी बात है, हमसे जुड़े हुए हैं तो मैं चेक कर देता हूँ। जब वहां पर मैंने चेक किया तो प्रोजेक्ट लगा हुआ सात लाख का, दस लाख रुपए का, बारह लाख रुपए का। मैं भैया कहाँ से लगवाया था? कि सर यहाँ फलाने में हमारे यहाँ एक कंसल्टेंट है। अरे यार कम से कम गाइडलाइन तो पढ़ो। जब रोड सेफ्टी Advocacy की गाइडलाइन ये कहती है कि पांच लाख तक की अनुदान राशि आपको मिलेगी, तो अपना बजट सात लाख का और दस लाख का कैसे बना सकते हैं?
और अगर वाकई में आपका बजट सात और दस लाख का बन रहा है तो आपको उसे खींच तान के कम पे लेकर आना पड़ेगा, चाहे उसमें से आप कुछ एक्टिविटीज घटाइए, चाहे अपने कुछ खर्चे घटाइए, ये करना पड़ता है, ये बहुत जरूरी हो जाता है। Project formulation requires lot of time. Project formulation में बहुत सा समय चाहिए होता है, लेबर यानी कि मेहनत भी लगती है, एंड मॉनेटरी इनपुट्स और कुछ मॉनेटरी इनपुट्स भी लगते हैं। देखिए, जब हम कोई प्रोजेक्ट फॉर्मुलेट करते हैं, जब हम कोई प्रोजेक्ट बनाते हैं, तो उसमें समय, मेहनत, पैसा सब चीज़ रिक्वायर्ड होती है। A project has to meet the various criteria of the implementing and funding agencies. एक प्रपोजल को, एक प्रोजेक्ट को जो है ना फंडिंग एजेंसी के जो वेरियस क्राइटेरियाज हैं उस पर मैच भी, उससे मैच कराना होता है, है ना। In case the project idea is not acceptable, अगर किसी केस में आपका प्रोजेक्ट आइडिया एक्सेप्टेबल नहीं हुआ टू द Organization या डोनर और द डोनर या sponsoring body, the whole labour, time and money spend on preparing it shall go waste, है ना। होता है यही, हमने कई बार क्या है प्रोजेक्ट बनवा लेते हैं, हम अप्लाई कर देते हैं, लेकिन वो वहाँ उनके मानकों में फिट नहीं बैठता है, तो हमारा वो पैसा, समय, टाइम सब बर्बाद गया। आप भी अब देखिए, यहाँ सीखने के बाद आप अपना समय तो लगाएँगे ना उसमें, मेहनत तो लगाएँगे ना आप उसमें, ठीक है। मॉनेटरी इनपुट भी कह सकते हैं आप उसको, क्योंकि यही काम अगर आप टाइपिंग का, मैं ये जो क्लासेस आपको दे रहा हूँ, इस क्लासेस के लिए मुझे हिंदी भी, इंग्लिश सॉरी मुझे टाइप करनी पड़ी, उसके बाद इंग्लिश को हिंदी में कन्वर्ट करने के लिए गूगल का सहारा लेना पड़ा। ये जो हिंदी है जो आप देख रहे हैं इस पे आपकी स्क्रीन पर, ये गूगल ट्रांसलेट की गई है, है ना। तो इसमें अगर कोई गलती है मैं उसके लिए क्षमा याचना करता हूँ, क्योंकि कई बार जो है गूगल, हम अपने शब्दों को, अपने आइडियाज़ को अपने शब्दों में लिख लेते हैं, लेकिन गूगल जब उसको ट्रांसलेट करता है तो वो एक प्रोफेशनल वे में करता है। तो हमने यहाँ पर जो समय दिया, यही टाइपिंग का काम मैं किसी और के लिए करता, पंद्रह मिनट बैठ के अगर मैं किसी का रेज्यूम टाइप करता तो पचास रुपए दे के जाता सामने वाला व्यक्ति, है ना। तो आप ये नहीं कह सकते कि यहाँ हमारा सिर्फ समय और जो है मेहनत लगी है, पैसा भी हर जगह मॉनेटरी इनपुट रहता है आपका हर जगह, सिर्फ आपको उसको कन्वर्ट करना होता है कि यही टाइम और यही समय आप अगर अपने किसी प्रोफेशनल वर्क में दे रहे होते तो ये इससे आप पैसा कमा सकते थे। तो आप कभी भी ये मत कहिए कि आपका कुछ नहीं गया, गया जरूर, बिल्कुल गया। तो यहाँ पर जब आप प्रोजेक्ट फॉर्मुलेशन कर रहे हो, यानी कि प्रोजेक्ट जब आप लिख रहे हो, तो उसको फंडिंग एजेंसी के जो वेरियस क्राइटेरिया हैं उनसे मैच करने का जरूर सोचिएगा। इसके लिए यहाँ पर क्या चीज निकल कर आई सामने कि जब भी आप किसी प्रोजेक्ट प्रपोजल को अप्लाई करें, उसके लिए प्रपोजल लिखने से पहले ही सामने वाली संबंधित एजेंसी की जो गाइडलाइंस है उनको ध्यान से जरूर पढ़ लीजिएगा। संबंधित एजेंसी की गाइडलाइंस को ध्यान से जरूर पढ़ लीजिए। तो वो गाइडलाइंस अगर आप पढ़ लेंगे तो आप जो है उसको बेहतर रूप से लिख पाएँगे। उसने क्या बताया, वो कितना स्पॉन्सर कर सकते हैं, किस माध्यम में स्पॉन्सर करेंगे, क्या चीज स्पॉन्सर नहीं करते हैं, है ना, वो सारी चीजें देखने की और समझने की होती हैं। उसके हिसाब से ही आपको इसको प्रिपेयर करना होता है, अदरवाइज आपका समय, पैसा, आ, ये चीजें जो है बर्बाद जाती हैं। तो ये बहुत जरूरी चीजें हैं, इनको जो है मैंडेटरी रूप से आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है।
बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। Following steps should be followed in project formulation process. परियोजना निर्माण की प्रक्रिया में निम्नलिखित चरणों का पालन किया जाना चाहिए। ये छह चरण होते हैं। पहला चरण, जैसा कि मैंने आ, कल आपको जब मैं डिटेल बता रहा था कि हम कल आ, जो है पहला टॉपिक स्टार्ट करेंगे, आज से हमारी क्लास एक तरीके से देखा जाए तो आज से हमने प्रोजेक्ट राइटिंग की क्लास को सही रूप से स्टार्ट किया है। तो यहाँ पर हमने जैसे ही कल आपको बताया था कि हम बात करेंगे, जब हम स्टेप वन होता है वो होती है अवधारणा, है ना, किसी भी चीज की अवधारणा, कंसेप्चुअलाइजेशन करना, है ना, उसके लिए कंसेप्ट, किसी भी कंसेप्ट पे वर्क करना है ना, तो उसको कहते हैं अवधारणा, कंसेप्चुअलाइजेशन। उसके बाद उसकी प्लानिंग होती है, ऑब्जेक्टिव्स निकाले जाते हैं, उसके उद्देश्य निकाले जाते हैं ना, फिर उसको ऑर्गेनाइज किया जाता है। ऑर्गेनाइज करने के लिए फिर बजट हमारे सामने आता है, है ना, उसके लिए हम पूंजी एकत्रित करते हैं। तो एक परियोजना निर्माण की प्रक्रिया में, यानी कि जब हम प्रोजेक्ट फॉर्मुलेशन करते हैं तो conceptualisation, planning, objectives, organising, budgeting and raising funds, ये सभी स्टेप्स हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी हो जाते हैं। एक बार छोटी-छोटी निगाह मार लेते हैं इन पॉइंट्स के ऊपर कि ये हैं क्या चीजें, क्या-क्या बीमारियाँ हैं, ये कंसेप्चुअलाइजेशन क्या होता है, इसके अंदर क्या प्रोसेस होता है, है ना, प्लानिंग कैसी होती है, ऑब्जेक्टिव्स कैसे होते हैं, ये क्या ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। देखिए, एक प्रपोजल के ऑब्जेक्टिव लिखना अलग चीज है, लेकिन यहाँ पर बात है कि आप जब प्रोजेक्ट फॉर्मुलेशन करते हैं, जब आप कोई परियोजना लिख रहे हैं, तो उसके ऑब्जेक्टिव्स ड्राइव करने पड़ते हैं हमें। तो एक बार हम सभी को थोड़ा सा डिटेल में चले जाते हैं अंदर। देखिए, कंसेप्चुअलाइजेशन यानी कि अवधारणा। अवधारणा के लिए सबसे पहला जो स्टेप होता है आइडेंटिफाइंग द प्रॉब्लम. मैंने आपको बताया ना कि जब भी आप किसी प्रोजेक्ट को लिखें, मैंने काफी लोगों को देखा है, जैसे कल परसों भी मेरे पास कॉल आया था, आ, कल या परसों जो ग्रांट लगी हुई है आ, अपनी चैनल पर जो वीडियो लगी थी, उनको देखकर किसी सज्जन ने मुझे फोन किया कि सर एक काम करो, मेरा भी एक प्रोजेक्ट बना दो। मैं कहा भाई किस विषय पर? अरे उस पर Education में बना दीजिएगा आप। अरे नहीं भैया, ऐसे प्रोजेक्ट नहीं लिखवाया जाता है। और यकीन मानिए, अगर आपके ऐसा कह देने से कोई कंसल्टेंट अगर आपके पैसे और फाइल ले लेता है प्रोजेक्ट प्रपोजल लिखने के लिए, तो आप यकीन मानिए कि वो कहते हैं ना कि एक ने कही दूजे ने दूजे ने मानी, नानक कहें दोनों अज्ञानी। तो यकीन मानिए आप और वो दोनों ही अज्ञानी है। प्रोजेक्ट ऐसे नहीं लिखा जाता है। मैंने उनसे कहा कि भैया मेरे, आप संबंधित विभाग में कोई काम, संबंधित जो लाइन है उसमें कोई काम कर रहे हैं कि नहीं सर अभी तो नहीं कर रहा। मैं भैया फिर कैसे प्रपोजल लिख दूंगा मैं आपका? जरूरी है कि आप उस संबंधित क्षेत्र में काम कर रहे हो, कुछ वर्क आपके वहां दिखाए जाएंगे, भाई आप ये ये काम कर रहे हैं और संबंधित इस प्रोजेक्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, उसकी जो भी जरूरतें हैं उसको एक्सटेंड किया जाएगा। आ, मुझे बखूबी याद है, दो तीन दिन पहले भी एक कॉल आया था, उत्तराखंड साइड से, तो वो कह रहे थे कि इको टूरिज्म, मैं संस्था का नाम नहीं ओवर करना चाहूँगा, कि सर इको टूरिज्म पे कोई प्रोजेक्ट लिख के दे दीजिए आप मुझे। मैं कहा भाई क्या होता है, सबसे पहली बात तो मुझे नहीं पता इको टूरिज्म होता है क्या है। कि सर आपको नहीं पता? मैं कभी नहीं पता। हर एक व्यक्ति हर विषय में पारंगत नहीं हो सकता, ठीक है। मैं भाई मैंने नाम तो सुना इको टूरिज्म का, लेकिन मुझे नहीं पता वाकई में इसका कंसेप्ट होता क्या है। कि सर हमारे यहाँ उत्तराखंड में बड़ा अच्छा चलता है, तो मेरे को किसी अधिकारी, मेरे रिश्तेदार, उन्होंने कहा था कि आप इको टूरिज्म का प्रोजेक्ट बना के दे दो। मैं भाई आपकी संस्था करती क्या है? कि सर हम तो सिर्फ वो टेक्निकल जो कोर्सेज होते हैं वो देते हैं आज तक, और हमने कुछ नहीं किया आज तक अपनी संस्था में। मैं भाई ऐसे कैसे आप प्रपोजल दे दोगे भाई, जब तक आपको उस क्षेत्र का अनुभव नहीं है, जब तक आपने उस क्षेत्र में कोई काम नहीं किया हुआ है, आप कैसे अपना प्रपोजल दे सकते हैं? और मान लीजिए किसी भाई मैं, मुझे क्या है, मुझे तो एक होमवर्क करना, अपनी टीम को बोलना है, टीम लिख के भी दे देगी, ठीक है, लेकिन ना वो पास होने का ना कुछ मिलने का, क्यों अपना पैसा बेकार कर रहे हो? तो याद रखिएगा, आप अपना प्रोजेक्ट वही बनाएं, वही प्रोजेक्ट लिखें जिस क्षेत्र में आपकी संस्था कार्यरत हो। आप Education में वर्क कर रही है आपकी संस्था, तो Education से रिलेटेड आप प्रोजेक्ट लिखिए, है ना। आप बच्चों को, झुग्गी झोपड़ी वाले बच्चों को स्कूल, मतलब जो है स्कूली शिक्षा प्रदान कर रहे थे आप छोटी छोटी क्लासेस के रूप में, ट्यूशंस के रूप में या किसी भी रूप में, ठीक है, आप उसको बड़ा कीजिए ना। मान लीजिए आपको कहीं से प्रोजेक्ट मिलने वाला, आप उसको बड़ा कीजिए कि भाई हम एक जो है ग्रामशाला खोलने वाले हैं, उस ग्रामशाला में पांच रूम हम बनाएंगे और वहां पर ऐसे ही जो बच्चे हैं जो ये जिन्हें हम स्लम बच्चे बोल देते हैं भाई, झुग्गी झोपड़ी वाले बच्चे, हम उनको जो वहां पर शिक्षा देंगे जी, है ना, उसको बड़ा कीजिए। अगर वो आपका कामयाब हो जाए, वहां तक आपको फंडिंग मिल जाए, फिर उससे बड़ा प्लान कर दीजिए कि भाई हम एक स्कूल खोलेंगे जहां पर सिर्फ और सिर्फ झुग्गी झोपड़ी के बच्चे पढ़ा करेंगे, है ना, कूड़ा बीनने वाले, भीख मांगने वाले बच्चे, इनको हम Education देंगे। आप अपनी प्लानिंग्स को बड़ा करते जाइए। चलो जी स्कूल हो गया, अब क्या कॉलेज खोलोगे? नहीं ना भाई, एक और यूनिट खोलेंगे हम। हमें वर्क तो उन्हीं के लिए करना है ना, हम किसके लिए वर्क कर रहे हैं? झुग्गी झोपड़ी वाले बच्चों के लिए। तो हम कॉलेज में तो झुग्गी झोपड़ी वाले बच्चे नहीं पढ़ेंगे ना आके, क्योंकि जो बच्चा कॉलेज में जा रहा है वो झुग्गी झोपड़ी में नहीं रह रहा होगा, ऑब्वियस सी चीज है। और जो बच्चा, ऑब्वियस सी बात है कि भाई जो बच्चा झुग्गी झोपड़ी में रहते हुए अगर स्कूली Education कर रहा है, that means कि उसका लेवली जो जीवन स्तर है वो बढ़ता जा रहा है, फिर उसे आप झुग्गी झोपड़ी वाला नहीं बोल सकते, है ना। तो हमारा काम है कि भाई हम जो पुअरेस्ट ऑफ द पुअर होते हैं, ठीक है, तो जो झुग्गी झोपड़ी वाले बच्चे, उनके लिए जब हम काम, काम करें, हम एक स्कूल खोल चुके, कोई बात नहीं, तो यहाँ आपका टारगेट स्टॉप नहीं हुआ, आप दूसरी यूनिट खोलिए, किसी और एरिया को आइडेंटिफाई कीजिए, वहां के बच्चों को कैप्चर कीजिए। कभी भी प्लानिंग्स रुकनी नहीं चाहिए, बजट कभी खत्म नहीं होता, याद रखिएगा। आज अगर मुझे एक की जरूरत है तो मैं एक में संतुष्ट हूं, मेरी एक जैसी पूरी हो जाएगी, मुझे दो की जरूरत हो जाएगी। आपने देखा है पहले हम आ, साइकिल पे जब होते हैं तो हम सोचते हैं यार काश मोटरसाइकिल होती, जब मोटरसाइकिल होती है सोचते हैं काश कार होती, है ना। कार लेने के बाद क्या सोचते हैं भाई कि ट्रक होता हमारे पास, नहीं ना। कार लेने के बाद हम ट्रक नहीं सोचते कभी भी। कार लेने के बाद सोचते हैं कि यार अब ये वाली नहीं, अब तो वो चार चूड़ियों वाली कार चाहिए, है ना।
वो मिल जाएगी, फिर यार उससे भी बेहतरीन कोई मॉडल होना चाहिए हमारे पास। स्टेटस को हम अपने आप को बताते हैं अपने स्टेटस के अंदर कि भाई हम इतना ज़्यादा इकोनॉमिकली डेवलप करते जा रहे हैं ना। तो होती है चीज़ें, कभी ख़त्म नहीं होती, ठीक है। हमारी डिमांड्स, हमारी ज़रूरतें बढ़ती जाती हैं, ठीक है। तो आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम, सबसे पहले प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कीजिए। आप जिस क्षेत्र के अंदर काम कर रहे हैं, मान लीजिए आप अपने यहाँ पर Education में वर्क कर रहे हैं, आपके यहाँ झुग्गी झोपड़ी वाले बच्चे पढ़ रहे हैं, तो वहाँ उस क्षेत्र में लोगों को पढ़ाने सिखाने में आपको क्या कमी लग रही है? झुग्गी झोपड़ी वाले बच्चे आ ही रहे हैं, आपके पास वॉलंटियर्स हैं, वो पढ़ा ही रहे हैं, फिर दिक्कत कहाँ हुई? दिक्कत यहाँ हुई ना कि वो बच्चे चाहें तो प्रॉपर रूप से स्कूल के साथ कनेक्ट किए जा सकते हैं, लेकिन वो क्यों नहीं किए जा रहे कनेक्ट? क्योंकि उनके माँ बाप से भीख मंगवाते हैं। आप उनको पूरी स्कूली शिक्षा थोड़े दे रहे हैं, आप तो उन्हें एक घंटे क्लास दे रहे हैं। ये है आपकी प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन कि आपकी प्रॉब्लम क्या है कि आप चाहते हैं कि उनको पूरा समय दिया जाए, एक स्कूली शिक्षा दी जाए, लेकिन वो किसी भी तरीके से नहीं संभव है। क्यों? उनकी लाइवलीहुड की प्रॉब्लम है, है ना। लाइवलीहुड की प्रॉब्लम सामने आई एक तो, है ना। अगर लाइवलीहुड की दिक्कत ना हो तो कौन अपने बच्चों से भीख मंगवाना चाहेगा, कौन अपने बच्चों से कूड़ा जो है मंगवाना चाहेगा? तो उनके लिए रोजगार की व्यवस्था, देखिए हम बात कर रहे थे Education के प्रोजेक्ट की, लेकिन निकल के क्या आया? लाइवलीहुड। हम काम कर रहे हैं Education के प्रोजेक्ट पे, निकल के आया लाइवलीहुड, है ना। तो कई बार क्या होता है कि प्रॉब्लम एक दूसरे से मैच नहीं होती है, है ना। तो चलिए यहाँ पर बात करते हैं। Direct bearing from the nature of the program activities. Program activities are the conscious effort to reduce और एलिमिनेट प्रॉब्लम। देखिए प्रोग्राम एक्टिविटीज क्या होती हैं, ये जो प्रॉब्लम्स होती हैं उसको या तो कम कर देती हैं या उसको खत्म कर देती हैं। The problems of the of can be can be of some in innate need which may be economical, medical, educational और रिक्रिएशनल। तो जो ज़रूरतें हैं, जो समस्याएं हैं, वो इकोनॉमिकल भी हो सकती हैं, मेडिकली भी हो सकती हैं, Education की भी हो सकती हैं, बहुत सारी हो सकती हैं, ठीक है। तो विच हैम्पर्स और undermines a person's adequate living, ठीक है। और it may be a stress, physical, ये एक स्ट्रेस वाली प्रॉब्लम भी हो सकती है भाई, फिजिकल स्ट्रेस हो रहा, सोशल स्ट्रेस हो आपके ऊपर, फिजिकल स्ट्रेस हो, एनवायरमेंटल स्ट्रेस हो, तो प्रॉब्लम्स कैसी भी हो सकती हैं। दिल्ली वालों के पास आप चले जाओ, दिल्ली में अगर आपको प्रोजेक्ट पे काम करना हो, सबसे बड़ा जो प्रोजेक्ट है वो यही है, एनवायरमेंटल स्ट्रेस, है ना, कि दिल्ली की शुद्ध हवा वायु पानी कभी रहता ही नहीं है, तो वहाँ सबसे बड़ा ये है। तो ये देखिए वहां पर आपको, आप जिस पर्टिकुलर एरिया में वर्क कर रहे हैं तो वहां पर उस पर्टिकुलर एरिया है, उस पर्टिकुलर कम्युनिटी कम्युनिटी की जो प्रॉब्लम है ना, उसको आइडेंटिफाई कीजिए, मेन प्रॉब्लम को। लोग भूखा मर रहे हैं, ये प्रॉब्लम नहीं है, याद रखिएगा, ये रिजल्ट है। लोग भूखा मर रहे हैं, है ना, ये रिजल्ट है। प्रॉब्लम कुछ और है उसके पीछे। प्रॉब्लम क्या है? या तो उनके पास रोजगार नहीं है, या वो रोजगार नहीं कर रहे हैं, मतलब जो है काम करना नहीं चाहते, या उनको कोई काम दे नहीं रहा।
हमेशा मेन प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कीजिए, ठीक है। तो हमें प्रॉब्लम पे वर्क करना है, समस्या की पहचान करनी है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया कि कार्यक्रम की गतिविधियाँ समस्याओं को कम करने या समाप्त करने का सचेत प्रयास है। समस्या कुछ जन्मजात आवश्यकता की भी हो सकती है, जो कि आर्थिक, चिकित्सिक, शैक्षणिक या मनोरंजक हो सकती है, जो कि किसी व्यक्ति के पर्याय या जीवन को बाधित या कम करती है। या तनाव, ये एक तनाव हो सकता है, मनोवैज्ञानिक तनाव, सामाजिक तनाव, शारीरिक तनाव या पर्यावरण का तनाव, है ना, जो कि व्यक्ति को अप्रभावी या परेशान करता है। अपनी सामाजिक भूमिकाएँ अगर आप निभा रहे हैं, ठीक है, तो सामुदायिक समस्या को समझना चाहिए और समस्या की पृष्ठभूमि और सैद्धांतिक पहलुओं पर विचार करना चाहिए। तो मैंने आपको बताया ना कि समस्या की जो पृष्ठभूमि है कि इसको लिखा कहाँ से गया है, पृष्ठभूमि किसे कहते हैं हम, जहाँ से चीज लिखी जाती है। तो समस्या कहाँ से उत्पन्न हुई, उसकी पृष्ठभूमि क्या है, इसके सैद्धांतिक पहलू क्या है, है ना, उन पे हमें वर्क करना है। समस्या को यथार्थवादी व्याख्या के लिए विभिन्न उपकरणों और स्रोतों का उपयोग किया जा सकता है। जैसे देखिए अब इसकी यथार्थवादी व्याख्या के लिए विभिन्न उपकरणों और स्रोतों का उपयोग किया जाता है। ये स्रोत क्या होते हैं? व्यक्तिगत संपर्क। जब हम लोगों से बात करते हैं, भाई तू भूखा क्यों मर रहा है, उसका कारण क्या है? जी मैं कमा नहीं पा रहा। क्यों नहीं कमा पा रहा? मेरे अंग में विकार है, यानी कि मुझे फिजिकली कोई डैमेज है मेरे शरीर में ऐसा जिससे कि मैं काम नहीं कर सकता, है ना। जब हम उससे बात करेंगे, व्यक्तिगत संपर्क करेंगे, तो हमें उसकी प्रॉब्लम पता लगी। हम सिर्फ ये अंदाजा लगा रहे कि यार वो व्यक्ति भूखा मर रहा है, ठीक है, और उसको जो है कोई रोजगार नहीं है वहां पर, तो सिर्फ रोजगार को दोष दे देना या सरकार को दोष देना ये पर्याप्त नहीं है। हो सकता है व्यक्तिगत संपर्क में रिजल्ट कुछ और ही निकले। समूह बैठ बैठकें, ऐसे सभी लोगों से जब जिन जिन के आप लिए जिनके लिए आप वर्क कर रहे हो उनके साथ आप समूह बैठक कीजिए, केंद्रीय बातचीत कीजिए, सर्वे कीजिए उनका, माध्यमिक डेटा कीजिए, आपका शोध अध्ययन कीजिए, आप विभिन्न समूह के माध्यम से आप उनका जो है डाटा रिकॉर्ड कलेक्ट कीजिए, है ना। आपके जो संगठन या विभाग के पास उनका उपलब्ध रिकॉर्ड होगा वहां से पता करवाइए। तो ये सब डाटा संग्रह करने के जो है सामान्य तरीके होते हैं। और ये क्यों जरूरी हैं ये भी याद रखिएगा, ये क्यों जरूरी है। आ, कई बार आपने देखा होगा प्रोजेक्ट के अंदर ना एस्टिमेटेड नंबर ऑफ बेनिफिशरीज पूछा जाता है आपसे, एस्टिमेटेड नंबर ऑफ बेनिफिशरीज आपसे पूछा जाता है। उसके लिए समस्या की पहचान के समय ये सभी जो टैग्स आपको दिए गए ये सारे चीज करना जरूरी है, क्योंकि तभी आप वहां पर व्यक्तिगत अगर आप संपर्क करके आए हैं तो आपके पास डाटा होगा, यार फलाने व्यक्ति ने हमें ये जवाब दिया था, फलानी बैठक से हमारे पास ये निष्कर्ष निकल के आया था। जब हम बैठक करते हैं तो उसका एक जो है प्रस्तावना लिखी जाती है ना पूरी, है ना, तो प्रस्तावना लिखी होंगी, आपके पास प्रूफ्स होंगे कि देखो जी इतने लोग इन चीजों से परेशान हैं, है ना, और अगर ये काम हो जाता है, इस काम में आप सहयोग कर देते तो इतने लोगों को फायदा पहुंचेगा। तो एक एस्टिमेटेड जो है हमारे पास बेनिफिशियरी लिस्ट यहीं से जनरेट होती है, यहां से वो डाटा कलेक्ट होता है आपके पास समस्या की पहचान वाले कॉलम से, है ना। अवधारणा का जो पहला स्टेप होता है वो होता है समस्या की पहचान, और यहीं से हमारे पास बेनिफिशियरी की लिस्ट जनरेट होती है, जो कि आने वाले समय में अगर वो प्रोजेक्ट हम वर्क करते हैं, वो प्रोजेक्ट अगर जो है ग्राउंड पे रियलिटी में उतारा जाता है, तो सबसे बड़ा फायदा जिन लोगों को होगा उनकी लिस्ट यहां से तैयार होती है।
चलिए जी, समस्या का समाधान खोजना। कार्यक्रम की गतिविधियाँ समस्या का संभावित समाधान है। इसके लिए तार्किक समझ और समस्या के विश्लेषण की आवश्यकता है। समस्या से दो तरीके से निपटा जा सकता है। पहला, उपचारात्मक दृष्टिकोण। याद रखिएगा, उपचारात्मक दृष्टिकोण जो है वो तत्काल समाधान प्रदान ज़रूर करता है, लेकिन आमतौर पर अल्पकालीन प्रकृति का होता है। यानी कि आपने मेरे शरीर पर घाव है या मेरे शरीर पर फुंसी आ रही थी, मैंने आ, आ, मतलब जो है मेरे शरीर पे अगर फोड़ा फुंसी कुछ भी आ रहा है, मैंने उसको तत्काल रूप से उसका इलाज कर दिया, यानी कि ऊपर से उसका उपचार कर दिया, वो ठीक है कि उसने दवाई या ट्यूब मैंने उस पर लगा दी तो वो ठीक हो गया, लेकिन ये अल्पकालीन प्रकृति का क्यों? क्योंकि जब भी हमारी स्किन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होती है, उसका सीधा सीधा कारण होता है कि हमारे खून, हमारा खून जो है ढंग से फिल्टर नहीं हो पा रहा है ना। अगर हम अपने खून के फिल्टर पे वर्क करें तो हम, हमें स्किन से संबंधित कोई समस्या होगी नहीं। काफी लोगों के पास स्किन की समस्याएँ होती हैं, कई लोग कहते हैं जी कील मुहासे होते हैं हमारे यहाँ, तो हम जब उनका डायरेक्टली इलाज करते हैं, है ना, तो वो अल्पकालीन होता है। अगर हम अपने खून के फिल्टर होने पे ध्यान रखें तो हमें ये समस्याएँ नहीं होगी। तो वो, वो जो है ना वो पर्टिकुलर इलाज है। तो हमें रेमेडिकल अप्रोच में नहीं जाना है, किसी भी समस्या के तत्काल निदान पर वर्क नहीं करना है, उसके विकासात्मक दृष्टिकोण से उसको सोचना है, डेवलपमेंटल अप्रोच है ना, उसको स्थायी समाधान प्रदान करना है। आज एक व्यक्ति भूखा है, वहाँ के कुछ लोग भूखे हैं, हम गए एक दिन जाकर उनको राशन बांट के आ गए, ये उपचारात्मक दृष्टिकोण है आपका कि आज आपने उनको भूखा नहीं मरने दिया। लेकिन अगर हम वहाँ के लोगों के लिए जो है रोजगार की व्यवस्था कंप्लीट कर देते हैं, उसमें हमारे साथ अगर कुछ कंपनियाँ साथ में आ जाती हैं, वहाँ हम कुछ जो है पर्टिकुलर वर्क स्टेब्लिश कर दें, तो वो लोग अच्छा कमा सकेंगे और वो कभी भूखा नहीं बैठेंगे। तो ये क्या हुआ, ये विकासात्मक विकासात्मक दृष्टिकोण के माध्यम से जो है उस समस्या का स्थायी समाधान है। उनको हमने पब्लिक हेल्प से रोटी बांट दी, लंगर लगा दिया, ठीक है, ये अल्पकालीन प्रवृत्ति का। और यकीन मानिए कि डोनर जो आपका है, जो आपकी फंडिंग एजेंसी है, वो आपके डेवलपमेंटल अप्रोच पर वर्क करेगी। अगर आपके प्रोजेक्ट के अंदर डेवलपमेंटल अप्रोच है तो वो उस पर ध्यान देगी, अगर आपके पास रेमेडिकल अप्रोच है केवल उसकी, तो वो उस पर ध्यान नहीं देगी। जब हम प्रोजेक्ट प्रपोजल लिखेंगे तो इन चीजों को आपको वहाँ समझ में आएगा, क्योंकि जब आपसे कहा जाएगा भाई ये प्रॉब्लम आपकी निकल कर आई है, इसका सॉल्यूशन क्या रहेगा, जब आप सॉल्यूशन बताएँगे तब मैं आपको बताऊँगा कि ये उपचारात्मक दृष्टिकोण है आपका या विकासात्मक दृष्टिकोण है, यानी कि ये आपका रेमेडियल अप्रोच है या डेवलपमेंटल अप्रोच है, है ना। तो हमें वर्क करना है डेवलपमेंट डेवलपमेंटल अप्रोच पर, है ना, कि हम उस समस्या के स्थायी निदान पर, स्थायी समाधान पर वर्क करें।
है ना। क्षेत्र में अन्य समान विचारधारा वाले लोगों, कर्मचारियों और बाहरी विशेषज्ञों को शामिल करके टीम वर्क के माध्यम से समाधान विकसित किए जा सकते हैं। चलिए जी, वो तो ऑब्वियस सी चीज है कि जब हम पर्टिकुलर किसी प्रोजेक्ट पे वर्क करते हैं ना, जब हम किसी समस्या का समाधान खोजते हैं, तो वहां पर टीम वर्क बहुत जरूरी हो जाता है। हमें टीम की हेल्प लेनी पड़ती है वहां पर, उस पर्टिकुलर वर्क से रिलेटेड कोई विशेषज्ञ हमारे पास है ना, एक्सपर्ट्स हैं उस पर्टिकुलर क्षेत्र के, उनसे हमें जो है कंसल्टेंसी लेनी पड़ सकती है। हमें वहाँ के जो निकाय कर्मचारी हैं या वहाँ का जो डिपार्टमेंटल स्टाफ है उनकी हेल्प लेनी पड़ सकती है। जैसे अगर मैं एक उदाहरण देता हूँ अभी यहाँ पर आपको, देखिए, उपचारात्मक दृष्टिकोण और विकासात्मक दृष्टिकोण, और साथ ही साथ ये जो तीसरा पॉइंट आया है कि वहां के लोगों, कर्मचारियों और बाहरी विशेषज्ञों को शामिल करके टीम वर्क के माध्यम से समाधान विकसित किए जाते हैं। मैं इसका एक सटीक उदाहरण दे रहा हूं आपको। जो संस्थाएं नक्सलाइट एरिया में वर्क करती हैं, जो संस्थाएं नक्सलाइट एरिया में वर्क करती हैं, नक्सलाइट एरिया में वर्क क्या करती हैं वो? लोगों को समझाना और जो नक्सलवाद के रा, राह पर चल पड़े हैं उनको वापस लेकर आना, है ना। उनका अगर वो संस्था सिर्फ उनके सरेंडर पे वर्क करे कि वो लोग सरेंडर करते जाएं, तो ये हो गया उपचारात्मक दृष्टिकोण। याद रखिएगा, ये परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है, क्योंकि कल वो फिर प्रशासन के द्वारा प्रताड़ित किए जाएंगे और वो फिर से नक्सलवाद की ओर या उग्रवाद की ओर चल पड़ेंगे, है ना। तो उनको सिर्फ और सिर्फ सरेंडर करने के लिए प्रोत्साहित करना, यह है उपचारात्मक दृष्टिकोण। विकासात्मक दृष्टिकोण क्या है? उनकी क्या समस्या थी, किस अधिकारी या किस डिपार्टमेंट की वजह से वो लोग नाराज हुए और इस रास्ते पर आए, उस पूरे मुद्दे को वापस उखाड़ना और दोषियों को सजा दिलवाते हुए उनको प्रेरित करना कि कानून आपके साथ है, संस्था आपके साथ है, देश आपके साथ है, आप इस नक्सलवाद के रास्ते को छोड़कर और वापस मुख्य धारा के जो है जीवन शैली को आप अपना लीजिए। तो वो हो गया क्या? विकासात्मक दृष्टिकोण। क्लियर है बिल्कुल। अब यहां पर जो तीसरी लाइन है, आपकी समान विचारधारा में काम करने वाले लोग। अब देखिए, जब आप क्षेत्र में काम करने जा रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है आपको जो नेता वगैरह हैं वो भी आपकी हेल्प करेंगे, भाई ठीक है हमारा राजकाज चला और हमारे राजकाज में ज्यादा से ज्यादा लोग सरेंडर करेंगे, नक्सलवाद खत्म होगा तो उनका भी नाम होता है। वहां का पुलिस प्रशासन आपके साथ देगा, तो कर्मचारी की जो बात आई वो भी आ गई है ना। भारी विशेषज्ञ, भारी विशेषज्ञ का मतलब अब जो आ, कई बार क्या होता है एसटीएफ वगैरह की इनकी ड्यूटीज लगती हैं वहां पर, स्पेशल टास्क फोर्स वगैरह की, तो वहां पर कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऐसा व्यक्ति हमें मिलता है जो रिटायर्ड पर्सन है, तो वो वो कहाँ काम आया हमारे पास, एक बाहरी विशेषज्ञ के रूप में, या कोई रिटायर्ड डीजी, रिटायर्ड एसपी है, उस क्षेत्र का कोई रिटायर्ड ऐसा पर्सन है जिसने आज तक उस क्षेत्र पर काम किया, या हो सकता है कोई हमारा ही साथी, कोई ऐसी संस्था संचालक जो बहुत पहले से वहां काम कर रही हो, तो वो हमारे लिए क्या है, एक भारी विशेषज्ञ है, क्योंकि वो ऑलरेडी उस चीज पर काम कर रहा है, उसकी उसकी वो एक्सपर्ट है उस लाइन का, तो उनसे हमें उन्हें अपनी टीम में शामिल करना होता है और उसके माध्यम से हमें काम करना होता है। याद रखिएगा, टीम में शामिल करने का मतलब कई लोगों का ना सीधा सीधा रुझान वहां जाता है बजट की ओर। याद रखिएगा, जब हम किसी प्रॉब्लम को प्रीफेस कर रहे हैं, उसके ऊपर डिस्कस कर रहे हैं, तो वहां बजट का कोई रोल ही नहीं आता। यहाँ बजट की तो कोई बात ही नहीं हो रही है।
आप और हम मिलके अगर किसी चीज पे चर्चा करें तो यहाँ बजट की तो कोई बात ही नहीं हुई ना। हम किसी समस्या को खत्म करने की सोच रहे हैं, भाई संस्थाओं को कैसे आगे बढ़ाया जाए, इस इस चीज पे हम लोग और आप सब लोग अपना अपना विचार रख रहे हैं, इसमें तो कोई फाइनेंशियल उसकी बात ही नहीं हुई। हम सिर्फ सलाह मशवरा कर रहे हैं और यहाँ से जो रिजल्ट निकलेगा उसको जब हम इंप्लीमेंट करेंगे तो हो सकता है वहां हमें फंडिंग की जरूरत पड़े, वहां हो सकता है कुछ खर्चे आ जाए हमारे सामने, वो देखा जाएगा कि वो बाद में क्या करना है, कैसे करना है। उसी के लिए तो हम प्रपोजल लिख रहे हैं और लिख किस ले रहे हैं। अभी हमें किस पे ध्यान देना है? सिर्फ अपने समस्या के समाधान को खोजने पर। तो यहां हमने समस्या का समाधान खोजा, उसके बाद हमें तैयारी करनी होती है किसकी? लिस्ट ऑफ एक्टिविटीज की। हम क्या क्या एक्टिविटीज अब करने वाले हैं, यानी कि इस काम को करने के लिए हमारी परिकल्पित समाधान है ना। कल्पना कीजिए कि भाई ये करेंगे, ये करेंगे, ऐसा करेंगे, अगर ये नहीं हुआ तो ऐसा करेंगे, वो नहीं हुआ तो फिर वैसा करना पड़ेगा। तो ये जो परिकल्पित, परि का मतलब तो चारों ओर से है ना, परिकल्पित समाधान प्राप्त करने के लिए संभावित क्रियाकलाप, संभावित याद रखिएगा, पॉसिबल एक्टिविटीज है ना, संभावित क्रियाकलापों को सूचीबद्ध किया जाना। मैं इसका एक बड़ा प्रैक्टिकल उदाहरण देता हूं आपको। मान लीजिए हम किसी गांव में गए, वहां पर है एक जल की समस्या, ठीक है, वहां बच्चियों को जो है जल पाँच दस किलोमीटर बीस किलोमीटर दूर से लेके आना पड़ता है, इस वजह से जो है वो स्कूलों में भी लेट पहुंचती हैं। सरकारी स्कूल वाले भी परेशान हैं, प्राइवेट स्कूल वाले भी परेशान हैं। प्राइवेट स्कूल वाले इसलिए परेशान हैं क्योंकि उनको स्कूल दस बजे से चलाना पड़ता है, अगर वो सुबह सात बजे से स्कूल कर देंगे तो उनके यहाँ बच्चे ही नहीं आएंगे, एडमिशन नहीं लेंगे बच्चे ज़्यादा ज़्यादा ज़्यादा, है ना, क्योंकि उस समय कोई free होता ही नहीं, दस बजे तो बच्चे सिर्फ free हो पाते हैं पानी वानी लेके आने के बाद, है ना। अब उसको दिक्कत कहाँ हुई, क्योंकि जब वो टीचर शहर से बुला रहा है, दस बजे से टीचर बुला रहा है, शाम को चार बजे छुट्टी कर रहा है। अब वो टीचर कह रही जी हम तो सैलरी पूरी लेंगे, अगर आप हमें शहर में काम करवा लो, सात से बारह हम एक शिफ्ट में आपसे उसी कम सैलरी में काम कर लेंगे, आप उसकी हाफ सैलरी में काम कर लेंगे, क्योंकि आधा दिन हमारे पास बचा हुआ उसमें हम कोचिंग कर सकते हैं, दूसरे किसी स्कूल में सेकंड पारी में जाके पढ़ा सकते हैं। लेकिन आपके यहाँ तो हम दस से चार पढ़ा रहे हैं, तो एक ही पारी में आना जाना बहुत सारी चीज़ें हैं, है ना। या तो आप सात से बारह कर लीजिए तो हम सस्ते में काम कर लेंगे, क्योंकि हमारे पास आधा दिन बच जाएगा। तो मान लीजिए ऐसी कुछ कंडीशन है बनी हुई है, है ना, तो प्राइवेट स्कूल वाला ही परेशान है। अब आपने उस एरिया का सर्वे किया, आपको पता लगा यार प्रॉब्लम तो बहुत बेकार है और शायद इस वजह से बहुत सारी बच्चियां पढ़ भी नहीं पा रही हैं, साक्षरता का स्तर डाउन चला गया, खासकर लड़कियों का, है ना। अब आपने इस समस्या के समाधान पे वर्क किया, इस प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई किया, प्रॉब्लम क्या निकली आपके सामने? पानी की समस्या। मेन तो पानी की समस्या, जिसकी वजह से इन बच्चियां स्कूल में समय से या तो पहुंच नहीं पा रही या फिर इनको स्कूल छोड़ना पड़ रहा है। अब वो पानी की समस्या क्यों है, अब उसको हमने एनालाइज किया, भाई या तो उस जगह के भूमि स्तर जो है वहां पर जल स्तर उसका डाउन है, वहां भूमि में नीचे पानी ही नहीं है, या वहां पर कभी कुआं खोदा नहीं गया, है ना। दो ही तो प्रॉब्लम हो सकती है, या तो वहाँ जल स्तर में नीचे भूस्तर में पानी नहीं है, और अगर पानी है तो या फिर वहाँ पर कुआँ नहीं खोदा गया। अगर जैसा कुआँ, जैसी बाड़ी वहाँ दस गाँव छोड़ के लगी हुई है, बनी हुई है, वैसी बाड़ी इस गाँव में बनी होती तो इन बच्चों को दूर नहीं जाना पड़ता। अब आपने दोनों चीजों को आइडेंटिफाई कर लिया, उस पर हमने वर्क किया। मान लीजिए एक समस्या निकल कर आई, भाई यहाँ पर जो है ना कुआँ नहीं था, कुआँ दस गाँव छोड़ के ही है, अगर यहाँ कुआँ खोदा जाए तो बात बन सकती है। अब आपने क्या किया, कुआँ खोदने के लिए क्या क्या चाहिए, लेबर भी चाहिए, आपको जेसीबी की भी जरूरत पड़ेगी, है ना, आपको मिट्टी वगैरह हटाने के लिए, पत्थर वगैरह हटाने के लिए ट्रॉली, ट्रैक्टर की भी आवश्यकता पड़ेगी। आपने सारे जो संभावित आपकी जो गतिविधियाँ हैं, परिकल्पित समाधान की जो प्रपोजल, पॉसिबल एक्टिविटी, वो सारी आपने नोट डाउन कर ली। अब वो नोट डाउन करने के बाद आपने वो योजना तैयार कर ली और अब आप क्या कर रहे हैं, आप उन लोगों के साथ जो आपके साथ के समान विचारधारा वाले लोग, देखिए सरपंच भी चाहेगा उसके गांव की समस्या खत्म हो जाए, स्कूल वाला भी चाहेगा कि उसकी ये समस्या खत्म हो जाए, सरकारी स्कूल वाले भी चाहेंगे उसकी समस्या, ये समस्या खत्म हो जाए, वहाँ का जो, जो अन्य कर्मचारी हैं वो भी चाहेंगे समस्या खत्म हो जाए, गांव वाले भी चाहेंगे भाई हमें दस गांव छोड़ के ना जाना पड़े। इन सब के साथ बैठकर आप उस पर एक चर्चा कीजिए। अब उसमें देखिए ऑटोमेटिक सा सहयोग निकल कर आना शुरू हो जाएगा। अगर मान लीजिए सरपंच उसमें कोई हेल्प कर रहा है सरकारी विभाग की ओर से, या मान लीजिए वो अपनी जेब से भी कर रहा है, तो सरपंच कौन होता है? एक जनप्रतिनिधि, है ना। अगर वो हमें किसी भी प्रकार का पैसा या हेल्प दे रहा है तो वो क्या कहलाएगी हमारी? गवर्नमेंट ग्रांट। वो तो हमारे लिए गवर्नमेंट ग्रांट हुई ना, क्योंकि वो जनप्रतिनिधि है, वो सरकार का व्यक्ति है, है ना। अब प्राइवेट स्कूल वाला था, उसने हमारी कोई हेल्प कर दी, या मान लीजिए उसने कहा भाई मेरे पास जेसीबी पड़ी हुई है, आप इसको यूज कर लीजिए, इसमें तेल वेल डलवाने की जरूरत नहीं, ड्राइवर भी मैं दे रहा हूँ, भले उसने पैसा ना दिया हो, उसने हमें संसाधन तो दिया ना, है ना। तो वो क्या कहलाएगा हमारा CSR, क्योंकि वो एक प्राइवेट व्यक्ति से मिला हुआ है, है ना। अब उस गांव के लोगों ने कहा भाई संस्था अच्छा काम करे, कर तो हमारे लिए रही है, चलो एक काम करेंगे, हम सब लोग सौ सौ रुपये इकट्ठे कर लेते हैं, है ना। या हो सकता है भाई वो ये कहें कि चलो जी हम सौ सौ रुपये छोड़ो, हम यहाँ पर पांच लेबर की जरूरत पड़ेगी तो हम गांव में से पांच व्यक्ति रोज बदल बदल के आया करेंगे वो काम करवाने के लिए, क्योंकि संस्था काम तो हमारे लिए कर रही है। तो ये जो आपको पब्लिक से मिला इसे कहते हैं क्राउड फंडिंग। बस इससे बड़ी चीज, इससे तीसरी चीज, चौथी चीज तो कोई होती ही नहीं है। गवर्नमेंट फंड, CSR और पब्लिक फंड, तीनों का उदाहरण मैंने आपको एक प्रोजेक्ट के अंदर दे दिया, एक उदाहरण के अंदर कि आपने मान लीजिए ऐसा कोई काम आप एक गांव में कर रहे हैं और उस गांव में जब सरपंच से आपको सहायता मिलती है वो है गवर्नमेंट फंड, है ना। उस प्राइवेट स्कूल से जो आपको सहायता मिली, ठीक है, उनका जो सहयोग मिला वो हो गया आपका CSR, है ना। और लोगों ने जो आपके लिए कंट्रीब्यूट किया, या तो उन्होंने कुछ पैसे कंट्रीब्यूट किए या फिर उन्होंने जो है अपना श्रमदान दिया, है ना, तो वो कहलाया आपका पब्लिक हेल्प या पब्लिक फंड। बस बड़ी छोटी सी चीजें हैं, और जितना आसान आप इसको मान लेंगे, समझ लीजिए कि उतना ही आसान आपको प्रोजेक्ट मिलना हो जाएगा। क्योंकि जब आप अपना प्रपोजल लिखेंगे ना इसी आ, बिल्कुल ओपन माइंड से, तो उतना ही ओपन माइंड से आप सामने वाले व्यक्ति को समझा भी पाएंगे। और इसलिए कहा जाता है कि प्रपोजल राइटिंग जब हम करते हैं तो हमारे वर्ड्स जो हैं, शब्द जो हैं, वो टिपिकल नहीं होने चाहिए।
हमारे जो शब्द हैं वो इतने ज्यादा टिपिकल नहीं होने चाहिए, बड़े इजी लैंग्वेज में लिखना होता है हमें अपने प्रपोजल को। तो चलिए जी, हम बात कर रहे थे परिकल्पित समाधान को जो है सूचीबद्ध कर लेना। हमारी जो एक्टिविटीज हैं कि भाई हम क्या क्या एक्टिविटीज करने वाले हैं, उन सभी को जो है हमें सूचीबद्ध कर लेना है और गतिविधियों को आवश्यक रूप से केवल बाधक कारकों को प्रभाव को कम करने की कोशिश, खैर जो भी है, हमें उनको जो है अपने उन सब चीज़ों का ध्यान रखना है कि भाई कहाँ क्या क्या बाधाएं आ रही हैं ना, और जो प्रोत्साहक गतिविधियां हैं, सिर्फ बाधा बाधाओं का नहीं, जो प्रोत्साहक गतिविधियां रहेंगी उनका भी ध्यान रखना है। मान लीजिए आप कोई काम कर रहे थे, उसका रिजल्ट और अच्छा आया जो आप सोच के बैठे थे, तो उन चीज़ों पर भी हमें ध्यान देना है। यहां तक का कंसेप्ट क्लियर है सभी को? एक बार प्लीज, कहीं कोई सो तो नहीं गया भाई कि जागरण चल रहा है?
नहीं नहीं सर।
जी आ, सत्य संकल्प सर अपने आप को अनम्यूट कीजिएगा प्लीज।
Yes sir.
जग रहे हैं सर?
हाँ सर सर समझ में आया सर पूरा पूरा।
<laughs> चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद श्रीमान जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर।
ओके।
देखिए, मेरा प्रयास रहता है कि देखिए ये क्या होता है, मैं आपको बड़ी प्यारी चीज बताता हूँ। ये जो हम अभी पढ़ रहे हैं, अभी हम जो सीख रहे हैं, ये एक तरीके से एक मान लीजिए कि जब हम आ, पुलिस की भर्ती देखते हैं, रेलवे की भर्ती देखते हैं या कोई भी भर्ती देखते हैं ना, तो उसमें हमसे कहा जाता है भाई आपको ये एग्जाम क्लियर करना पड़ेगा, है ना। तो उसके लिए हम पढ़ाई करते हैं। सॉरी, मैं एक बार स्क्रीन को रोक देता हूँ पहले। हम क्या करते हैं उसके लिए आ, जो है पढ़ाई करते हैं, है ना। और पढ़ाई करने के बाद टेस्ट वेस्ट दे के आते हैं। टेस्ट देने के बाद जो है हम अपना मान लीजिए भर्ती हो गए, लेकिन आ, जो भी लोग गवर्नमेंट जॉब के अंदर हैं, सिर्फ एक टीचर को छोड़ के, एक टीचर को छोड़ के कह रहा हूं मैं आपको, बाकी कहीं किसी जॉब में जो हमने पढ़ाई करी है ना, ए की उम्र इतनी है, बे की माँ की उम्र इतनी थी, तीन साल पहले वो इतने उम्र के थे, है ना, चार साल पहले बाप बेटा बन गया, बेटी बाप बन गया, है ना, तो ये सारी चीजें वहां नहीं काम आती हैं। तो अभी हम जो पढ़ रहे हैं, यकीन मानिए कि ये सिर्फ एक वही पढ़ाई है जो वहां काम नहीं आनी। जब हम प्रपोजल राइटिंग करेंगे ना, तो वहां सिर्फ कुछ जो यहाँ से निकली हुई ची, चीजें हैं, ठीक है, जो हमारे सामने एक, एक, एक आप माने देखिए, हम यहाँ पर अभी हमने क्या पढ़ा, मैंने आपको किसी को नहीं कहा कि आप नोट डाउन कर लीजिए। क्यों नहीं कहा? क्योंकि यहाँ से मैं सिर्फ आपका माइंड मेक करना चाह रहा हूं। माइंड मेक का मतलब कि जब हम प्रपोजल राइटिंग करने बैठे तो आपको पता होगा सबसे पहले क्या लिखना है, प्रॉब्लम क्या लिखनी है, समस्या, है ना। दूसरा स्टेप क्या रहेगा, आ, जो हमारे आ, आ, हम कहते हैं ना कि भाई आपके अंदर क्या प्रीफेस, सॉरी प्रीफेस, तो हमारी प्रीफेसेस क्या हैं, आपने क्या प्रॉब्लम आइडेंटिफाई की, किस प्रोजेक्ट पे आप काम कर रहे हो, उसके प्रीफेसेस क्या क्या हैं, है ना। फिर हमने बात की भाई उसके सॉल्यूशंस क्या क्या हैं, तो हमारी एक्टिविटीज, हम क्या क्या एक्टिविटीज करेंगे, वो उसके रिजल्ट्स क्या रहेंगे। तो रिजल्ट्स के बारे में हमने आपको बताया था कि आपके जो है आउटकम्स और आउट आउटपुट्स क्या क्या होते हैं। तो आपका एक माइंड मेक हो जाएगा यहाँ से कि हमें करना किस हिसाब से, हमारा सीक्वेंस क्या रहेगा। तो इस पढ़ाई से सिर्फ क्या है, हमारा एक माइंड हमारा मेक हो जाएगा, हमारा माइंड मेकअप हो जाएगा कि भाई हमें जो है इस हिसाब से चलना है, है ना। तो सिर्फ ये जो पढ़ाई है बेकार भी नहीं है, मैं बिल्कुल नहीं कह रहा, अगर ये काम की नहीं होती ना तो मैं बिल्कुल आपको आपको ये सर्व नहीं करता, ये चीज मैं आपको सामने कभी लेता भी, मैं डायरेक्टली जो है प्रोजेक्ट राइटिंग पे स्टार्ट करवा देता। लेकिन इसको बीच में डिस्कस करना बहुत जरूरी भी है। क्यों जरूरी है? क्योंकि यहां से आपका माइंड मेक हो जाएगा कि हमें किस हिसाब से वर्क करना है। सबसे पहले हमने समस्या को आइडेंटिफाई किया, फिर समस्या के समाधान को खोजा, है ना, फिर उसके लिए जो हमें एक्टिविटीज करनी है उनकी हमें सूची बनाई हमने। तो प्रपोजल में यही सब तो चलेगा, प्रपोजल की जो जो फ्लो बनेगी वो इसी हिसाब से तो बनेगी सभी की, है ना। चलिए जी, आम सहमति पर राय बनाना, है ना। भाई देखिए, जब भी हम कोई प्रोजेक्ट वर्क करते हैं, ठीक है, एक टीम वर्क पे करते हैं, मैंने बताया ना, जैसे कि मैंने आपको उदाहरण दिया था, भाई हम आ, बात तो कर रहे हैं भाई आ, आ, पर्यावरण एनवायरमेंटल हेल्थ की, और हम किसी गांव में सोचे वहां डंप यार्ड बना दे, लेकिन वहां के लोग तो सहमत सहमत नहीं होंगे ना वहां से, क्यों उन्हें पता है वहां बदबू आएगी। तो अपनी जब योजनाएं आप जब करते हैं तो उस समय उनके संभावित समाधानों पर, सभी पहलुओं पर और कार्य योजना पर आपको एक गहन चर्चा करनी होती है। मैंने ये चीज़ बड़ी नोट की है कि संस्थाएं जब अपना प्रपोजल लिखती हैं ना, तो वो ये नहीं पूछती अपने किसी साथी से कि भी यार हम ये प्रोजेक्ट जमा करें या ना करें। मैंने ये चीज़ नोट करी है, आज तक मैंने कभी भी किसी पर्सन को ये कहते हुए नहीं सुना कि सर ठीक है सर, आप कह रहे हैं कि हमारी संस्था अप्लाई कर सकती है, आपने हमारे डॉक्यूमेंट भी चेक कर लिए, आप कह रहे हैं तो सर बिल्कुल, जब आपने कह दिया तो हमारी संस्था अप्लाई कर सकती है, लेकिन सर मैं एक बार ना अपने जो बाकी मेंबर हैं उनसे बात कर लेता हूँ। आज तक मैंने ये जवाब किसी के मुंह से नहीं सुना जब हम ग्रांट एप्लीकेशन की बात करते हैं। आज तक मुझे किसी ने ये नहीं कहा है कि सर आ, आ, हम ये फलाना काम करना चाह रहे थे, ठीक है सर हम कर लेंगे, लेकिन मैं एक बार अपनी टीम से बात करूँ। टीम के साथ जो चर्चा होती है ये बहुत जरूरी है। अगर आप सेल्फ डिसीजन ले रहे हैं तो यकीन मानिए ऐसी पंद्रह क्लास और अटेंड कर लीजिएगा, ठीक है, और बाकायदा चाहे आप इसमें एम ए एम फिल कर लीजिएगा प्रपोजल राइटिंग में, आपको ना खुद का प्रपोजल आपका पास होगा और ना ही आप किसी और का प्रपोजल जो आप लिख के देंगे वो बेहतर रिजल्ट लेके आ पाएगा, जब तक आपके पास टीम वर्क की भावना नहीं है। तो टीम वर्क बहुत ज़रूरी होता है, इसमें community people, volunteers and staff, इन सभी की इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़रूरी होता है। सभी एस्पेक्ट्स पर डिस्कस करना, जैसे चाहे वो प्रॉब्लम हो, पॉसिबल सॉल्यूशंस हो, चाहे वो आपका एक्शन प्लान हो, उस पर थोरली आपको डिस्कस करना बहुत ज़रूरी होता है, है ना।
तो जो ये आपका सम्मिलित विचारधारा वाला जो जो विचार विमर्श होता है ना, इसके अंततः परिणाम बहुत अच्छे होते हैं और बहुत सारी प्रॉब्लम्स वहाँ पर खत्म हो जाती है। क्योंकि जब हम, देखिए, हमने तो प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई किया है ना और हमने ही उसके सॉल्यूशन निकाल लिए। हो सकता है जब हम इसको पब्लिकली डिस्कस कर रहे हो या अपनी टीम के साथ डिस्कस कर रहे हो तो हमें उससे भी सस्ता कोई जो है उसका सॉल्यूशन निकल रहा है हमारे सामने, कोई और स्ट्रेटजी निकला है हमारे सामने। तो ऐसे बहुत सारी चीजें होती हैं जो आ, सामने निकल कर आती हैं, इसलिए टीम वर्क बहुत जरूरी है। मैंने आज तक किसी भी संस्था को मेरी किसी भी वर्कशॉप में पूरी टीम के साथ आते नहीं देखा है। सॉरी टू से, मैं आपको क्लियर बता रहा हूं भाई, एक संस्था के अंदर अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, कोषाध्यक्ष और सचिव, चार लोग तो होते ही हैं, है ना। मैंने आज तक किसी व्यक्ति को ये नहीं कहा कि सर मैं इस बार ना आपके वर्कशॉप में चारों, हम चारों लोग आना चाह रहे हैं। क्यों? हमें, हमने टीम वर्क करा ही नहीं ना आज तक। सीख के आप गए हैं, आप जैसा सीख के गए हैं आप वैसा इंप्लीमेंट कर देंगे। दूसरा व्यक्ति आपको कुछ बोलेगा नहीं क्योंकि सीखने गए थे आप। उनके लिए तो आप जो है आ, क्या नाम है वो कहते हैं ना कि वो कौन सा सर लंदन स्कूल, वो लंदन वाला कौन सा स्कूल है, वहाँ से कोचिंग लेकर आ गए आप, जहाँ से राहुल गांधी जी पढ़ के आए थे, है ना। तो उनके लिए तो ऐसा लगता है भाई कि यार यादव जी के यहाँ ट्रेनिंग लेकर आए तो इनको तो अब करने दो। तो वाकई में ये मानिए कि जब आप सेल्फ डिसीजन करते हैं तो आपकी टीम दिल से आपके साथ काम नहीं कर रही होती है। और एक प्रोजेक्ट को कामयाब बनाने के लिए आपकी टीम का भी साथ में काम करना बहुत जरूरी होता है। आपकी टीम का भी साथ में काम करना जरूरी होता है। आप यकीन मानिए कि आपका सारा डाटा NGO दर्पण की साइट पर अवेलेबल होता है। और मैंने प्रैक्टिकली इस चीज को एक बार अनुभव किया कि उन्होंने, मैंने कहीं एक आ, अपना आवेदन दिया हुआ था, उन्होंने जानबूझकर मुझे फोन ना करके मेरी ही आ, जो संस्था में दूसरे डायरेक्टर उनको फोन कर दिया कि सर एक ऐसा ऐसा प्रोजेक्ट आपने सबमिट किया था। तो ऑब्वियस सी बात है वो तो हम टीम वर्क करते हैं, इसीलिए उन्होंने कहा सर बिल्कुल हमारी इस संबंध में मेरी सर से बात हुई थी, उन्होंने बताया था कि हम ऐसे ऐसे उनसे अब कोऑर्डिनेट करने वाले हैं, बाकी सर सारे जो प्लानिंग स्ट्रेटजी है ना वो उनके पास रहती है, तो मैं अपनी कॉल को ना आपकी कॉल को उनको रेफर कर रही हूँ। अगर वो ये कह देता, मेरा दूसरा पार्टनर ये कहता कि नहीं कौन बात कर रहे हो जी, हमने तो ऐसा कोई प्रोजेक्ट लगाया नहीं, पता नहीं, पूछना पड़ेगा, तो ऑब्वियस सी बात है वहीं आपका पत्ता कट। टीम वर्क बहुत जरूरी है, टीम वर्क कीजिए और आपके साथ बैठकर जो है ना पूरी टीम के साथ बैठकर हर एक चीज पर डिस्कस करना बहुत जरूरी है। जब भी किसी के पास, मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है, काफी मुझे एक बार का अनुभव है मेरा खुद का, मेरे बहुत अच्छे परिचित हैं, बहुत अच्छे परिचित हैं, हर इवेंट में हर प्रोग्राम में मेरे साथ हैं, फोटो दिख रही है, सब कुछ। एक दिन खुदा ना खास्ता उनकी वाइफ ने फोन उठा लिया, कौन यादव? <laughs> मैंने उन्हें कहा कि जी मैं यादव बात कर रहा हूँ, कौन यादव? देखिए आप जिस क्षेत्र के अंदर हैं, जिस व्यक्ति के साथ आप काम कर रहे हैं, जिस व्यक्ति के साथ आपका मोस्टली समय गुजर रहा है, अगर उसके बारे में आपके परिवार को नहीं पता तो भी गलत है।
ये जरूरी है। जब हम घर से कहीं जाएं तो घर बताकर जाएं कि हम जा कहां रहे हैं, है ना। ऐसे ही जब हम अपनी संस्था में कोई काम करते हैं तो कोई भी काम करने से पहले हमारे पूरी टीम को पता हो कि हम क्या करने वाले हैं या क्या करने की योजना बना रहे हैं। ये बहुत जरूरी होता है। तो इससे बहुत सारी चीजें रिजॉल्व हो जाती हैं, बहुत सारी जो रणनीतियां हैं उन पे चर्चा हो जाती है, प्रासंगिकताओं पे चर्चा हो जाती है ना, जो भी उसके घटक हैं, संसाधनों की आवश्यकताएं हैं, बहुत सारी चीजें हैं जो रिजॉल्व हो जाती है, ऑटोमेटिकली रिजॉल्व हो जाती है। जब आप परि, उसमें परिक्षेत्र में चर्चा करते हैं, किसी भी परियोजना पर जब आप टीम वर्क में चर्चा करते हैं तो बहुत सारे सॉल्यूशंस नए निकल कर आते हैं, बहुत सारी संभावनाएं नई निकल कर आती हैं। तो ये सब करना बहुत जरूरी है। तो जब भी आप अपना प्रपोजल लिखें, लिखने से पहले अपनी टीम से जरूर बात कीजिएगा कि भाई मैं ऐसे ऐसे एक प्रपोजल लगाने जा रहा हूँ, मैंने सीख तो लिया है यादव जी से और ऐसा ऐसा मैंने बनाया है, एक बार एक काम करो तुम इसे चेक करो यार कहीं कुछ गलती तो नहीं कर रखी। मैं मानता हूं कि उसने नहीं सीखा है, जो मैंने सिखाया वो आपने सीखा है, वो उसमें गलती नहीं निकाल पाएगा, लेकिन यार एटलीस्ट उसे इतना भी गया गुजरा मत सोचो, आपकी टीम आपकी जो क्लरिकल मिस्टेक है उसको तो निकाल सकती है ना कि सर यहाँ पर आपने प्रोजेक्ट की स्पेलिंग ही गलत लिख दी है, उसे नहीं पता आपने प्रोजेक्ट को किस सीक्वेंस में लिखा है, उसे नहीं पता कि आपने जो सीखा उसी हिसाब से लिखा है कि नहीं लिखा, लेकिन आपने अगर कोई गलती वहां पर कर दी है उसको जरूर आइडेंटिफाई कर लेगा। इस तरह देखो आपने यहाँ पर ना स्पेलिंग मिस्टेक कर दी, यहाँ पर अपन ने अपनी संस्था का नाम गलत लिख दिया, यहाँ पर हमने अपनी जो है संस्था का रजिस्ट्रेशन नंबर गलत लिख दिया। तो टीम वर्क बहुत जरूरी है, इससे क्या बहुत सारी गलतियां पता लगती रहती हैं। हमारा जो दूसरा स्टेप होता है इसके अंदर, हम पहला स्टेप कर चुके हैं कंसेप्चुअलाइजेशन, है ना। कंसेप्चुअलाइजेशन के अंदर हमने जो भी चीजें हैं सब कंप्लीट की। मैं एक बार फिर से आपको शॉर्ट कर देता हूं। हमने यहाँ पर कंसेप्चुअलाइजेशन के अंदर तीन पॉइंट पढ़े हैं। पहला, समस्या की पहचान, दूसरा, समस्या का समाधान खोजना, तीसरा, क्रियाकलापों की सूचना बनाना। ये नोट कर लीजिएगा, बेशक आप नोट कर लीजिए। स्टेप वन में हमारा क्या रहता है, अवधारणा के अंदर पहला स्टेप रहता है हमारा समस्या की पहचान, नोट डाउन कर लीजिएगा सभी। Identification of the problem. Conceptualization में फर्स्ट स्टेप जो हमारा होता है वो होता है identifying the problem. Second step जो होता है वो finding solution to the problem, finding solutions to the problem. Third point होता है लिसनिंग द एक्टिविटीज, क्रियाकलापों की सूची बनाना। और डी पॉइंट, चौथा जो हमारा पॉइंट होता है वो होता है बिल्डिंग कंसिस ओपिनियन, आम सहमति या राय बनाना, है ना।
बिल्डिंग कंसेंसस ओपिनियन। तो ये आपके जो है चार स्टेप आ जाते हैं पहले इसमें कंसेप्चुअलाइजेशन में। अब दूसरी होती है हमारी प्लानिंग। ये थोड़ा सा और गंभीर विषय है समझने का। प्लानिंग क्या होता है? किसी भी योजना के वांछित लक्ष्यों को प्राप्त करने के तार्किक संसाधनों को या तार्किक साधनों को बनाने के लिए एक सचेत सोच और विचार विमर्श ही योजना कहलाती है। यह लोगों के एक समूह की सोच को बढ़ावा देता है, विकास के लिए खड़ा होता है और एक सुविचारित कार्यवाही के लिए उनकी जरूरतों और क्षमताओं के साथ उनके विचारों को स्क्रीनाइज करता है है ना। देखिए, जब हम किसी प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कर चुके हैं, उसके लिए हम जो है जो सॉल्यूशंस हैं, जो हम स्टेप्स लेने वाले हैं, उनको भी हम लिख चुके हैं, फिर हमें योजनाबद्ध तरीके से काम करना होता है है ना। हमें जरूरत थी कुआँ खोदने के लिए जेसीबी की, हमने लिस्ट भी बना ली, हमने डिस्कस भी कर लिया, हमसे सरपंच साहब ने बोल भी दिया भैया ट्रैक्टर मेरे पास खड़ा है। हमने सबसे पहले लाके ट्रैक्टर खड़ा करवा लिया अपने पास। किसी काम का है वो ट्रैक्टर हमारे पास अभी, जब तक हमने खोदना ही शुरू नहीं किया है तो, है ना। तो हमें किस योजना से काम को करना है, किस संसाधन को कब उपयोग में लेकर आना है, वो उसकी आधारभूत संरचना बनाना बहुत जरूरी है। उसको कॉस्ट इफेक्टिव करना बहुत जरूरी है, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना बहुत जरूरी है, उसका एडमिनिस्ट्रेशन सेटअप करना बहुत जरूरी है। एडमिनिस्ट्रेशन सेटअप क्या होता है भाई, ये काम फलाना व्यक्ति करेगा, खुदाई इसके हाथ की है, खुदाई वाला काम फलाना व्यक्ति संभालेगा, है ना, लेबर डिपार्टमेंट फलाना व्यक्ति संभालेगा, है ना, ये वाला काम फलाना व्यक्ति संभालेगा, है ना। और जब जाहिर सी बात है, आप उसके लिए जब कोई कार्यक्रम आप करते हैं, कुछ भी काम कर रहे हैं, तो उसके लिए आप कॉन्फ्रेंस वगैरह कोई ना कोई कार्यक्रम आयोजित करेंगे, क्योंकि फंड भी रेज करना है आपको, है ना। तो वो कैसे होगा? ऐसे तो होगा नहीं कि आपने अपने पे, अपने डॉक्यूमेंट पर लिख के रख लिया बस केवल, और वहाँ से लोग अपने आप को आपको सहयोग दे देंगे। अब आपको अगर जन समुदाय का सहयोग चाहिए तो उस दिन आप उसका कोई ना कोई कुआँ पूजन या कुछ ऐसा कुछ भूमि पूजन, कुछ ना कुछ तो आप इवेंट रखेंगे जहाँ लोग आएँगे, कुछ ना कुछ डोनेशन देंगे कि चलो भाई हमारे गाँव में एक नया काम शुरू होने वाला है, भाई यहाँ पर पोखर बनने जा रही है पानी की, या टंकी बनाने जा रही है संस्था नई, है ना, या कुआँ खोदने जा रही है, या तालाब खोदने बना रही है कोई नया, या कुछ भी आप किसी भी गाँव, किसी भी क्षेत्र या किसी भी एरिया के लिए कोई नया काम जब आप करने वाले तो मान लीजिए आप स्लम एरिया में अपनी कोई कोचिंग क्लास स्टार्ट करने वाले हैं free Education के लिए, तो आप उसका ओपनिंग रखते हैं ना, एक कार्यक्रम वहाँ पर आयोजित करते हैं, है ना, उस कार्यक्रम के बाद से आपकी सारी गतिविधियाँ स्टार्ट होती हैं। तो योजनाबद्ध तरीके से आपको काम करना पड़ता है, उसके लिए पूरी टीम के साथ डिस्कशन करना है आपको, और उस योजना को जो है तैयार कर देना है, उसकी पूरी प्लानिंग कर लेनी है कि कैसे कैसे हमें इसे एग्जीक्यूट करना है। तो ये बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है। स्टेप टू प्लानिंग हो चुकी है आपकी।
अब योजना के जो प्लानिंग होती है उसके बेसिक प्रिंसिपल्स होते हैं कुछ, वो बेसिक प्रिंसिपल्स आपको नहीं भूलने हैं। क्या मैंने जो कमी देखी है यहाँ पर, सबसे बड़ी कमी निकल कर आएगी जो हम लोग मोस्टली करते रहते हैं, सभी स्तरों पर भागीदारी, यानी कि जब आपकी प्लानिंग होती है ना तो उसमें कंसर्न डिपार्टमेंट्स या इंडिविजुअल्स जो भी पर्सन्स होते हैं या आप, आपकी जो टीम होती है उसके साथ पूरा इंश्योर हो जाना होता है आपके भाई सब लोग उस योजना में या उस योजना से पूरे भली भांति परिचित हैं, आपके साथ उस चर्चा में शामिल हैं और सभी लोग उस योजना पर एग्री भी हैं। सबसे पहली चीज। दूसरी चीज होती है कंटिन्यूटी, निरंतरता। अब देखिए, आपने योजनाबद्ध तरीके से काम को करना स्टार्ट कर दिया, लेकिन आपने सीक्वेंस को बिगाड़ दिया, है ना। आपको एक योजनाबद्ध तरीके से काम करना है, लेकिन आप उसकी कंटिन्यूटी खराब कर दी। क्यों खराब कर दी? अरे यार वो क्या नाम है उसने, आ, सरपंच ने जो है ट्रैक्टर तो भेजा ही नहीं, अब काम रोक दो दस दिन तक, पहले हम सरपंच के पीछे घूमेंगे कुत्ते की तरह, तब वो हमें कभी गलती से अगर उसने ट्रैक्टर की व्यवस्था कर दी तो हम अपने काम को चाली, जारू कर, जारी करेंगे, नहीं तो उसको बंद कर देते अभी। गलत। आप अपने काम को कंटिन्यू रूप से करते रहिए, अकेले काम कीजिए, कोई बात नहीं। मान लीजिए हम हम अपने देखिए अपने आप को जब तक आप प्रैक्टिकल में फेस नहीं करेंगे, जब तक आप अपने आप को इमेजिन नहीं करेंगे उस जगह पर, तब तक आप एक प्रोजेक्ट को ना तो ढंग से बना पाएँगे ना इंप्लीमेंट कर पाएँगे उसके ऊपर। अब मान लीजिए आप किसी प्रोजेक्ट पे इंप्लीमेंट कर रहे हैं और वाकई में उसके आपके साथ ये समस्या आ गई, कोई दिक्कत नहीं, संस्था के लोग लगे हुए हैं खुद खोदने पर, खुद मिट्टी निकालने पर, अरे गाँव के लोग निकलेंगे, बढ़ेंगे, पूछेंगे आपसे, भाई अकेले लगे हुए भाई क्या करें, सरपंच साहब ने ट्रैक्टर लगाने के लिए भेजा था, वो भेजा नहीं, हम खुद ही डाल रहे हैं। तो आपका प्रेशर नहीं, समाज का प्रेशर उसके ऊपर पड़ेगा ज्यादा। आप उसके पीछे घूमेंगे तो आपको कुत्ता बना के घुमाएगा। मैंने देखा था अभी बहुत सारी संस्थाओं ने अपना प्रपोजल जो है उसको उनको दिया था, एमएलए और एमपी उसको, है ना। अब उन्होंने अपने अपने सिंग दिखाने शुरू कर दिए, तुम कोई प्रपोजल लेके आओ, अपना वो दिखाओ, ये दिखाओ, वो दिखाओ। नहीं, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। जब कोई व्यक्ति दिल से आपका साथ देता है ना, तो वो आपकी प्लानिंग, जब आप कोई किसी चीज का डिस्कशन करते हैं ना, या तो आपने उसको उस योजना में शामिल नहीं किया। जब मैंने आपको बताया ना कि जब आप किसी योजना पे वर्क कर रहे होते हैं तो आपकी जो लोकल परिक्षेत्र में जो भी आपका स्टाफ या उससे संबंधित जो भी लोग रहेंगे उनसे एक बार चर्चा करनी जरूरी होती है, ठीक है। हो सकता है अगर आपने परिचर्चा परिचर्चा पहले की होती तो आपके पास विकल्प होता। अगर आपके पास जो है सरपंच के साथ साथ आप वहाँ के लोकल एमपी एमएलए के पास गए होते तो आप उनको फोन कर सकते थे, सर अभी तक सरपंच साहब ने ट्रैक्टर नहीं भेजा, उस दिन चर्चा में उन्होंने बोला था कि ट्रैक्टर भेजेंगे, तो अपने अपना एमपी एमएलए फोन कर देगा, है ना। आप देखिए कुछ ना कुछ हम एक नया एक चीजें निकालते रखते हैं। हमने बताया ना कि हम बहुत सारे पर्यायों पे वर्क करते हैं, अगर ऐसा नहीं हुआ तो हम क्या करेंगे, क्योंकि जो हमारा प्लान है, जो हमारी योजना है, उसको सस्टेनेबल बनाना जरूरी है। अगर फंडिंग एजेंसी ने फंड देना बंद कर दिया, क्या इस जो है ये चल पाएगी योजना? तो सस्टेनेबल प्रोजेक्ट को ही कोई भी फंडिंग एजेंसी फाइनेंस करती है, ये भी याद रखिएगा। वो ये कहती है कि अगर हम ये फंड बंद कर दें तो क्या ये योजना चलती रहेगी या बंद हो जाएगी? और आपने कहा जी नहीं ये सस्टेनेबल नहीं है, बंद हो जाएगी, तो वो कभी फाइनेंस नहीं करेगा उसको।
वो कभी भी फाइनेंस नहीं करेगा। कारण है उसका। उसका कारण ये है कि अगर खुदा ना खास्ता उसने फाइनेंस दे दिया और फाइनेंस लेकर आप या आपकी संस्था या आपकी संस्था का कोई व्यक्ति चीटिंग करके भाग गया, है ना, या वो पैसा कहीं गलती से कुछ अनट्रेस्डी हो गई, कुछ भी ऐसी कोई बात हो गई, तो प्रोजेक्ट बंद। तो इसलिए वो कहते हैं कि सस्टेनेबल होना चाहिए आपका प्रोजेक्ट। और ये कॉलम आपसे हमेशा पूछा भी जाता है, brief about the sustainability of your project. तो वहाँ पर सस्टेनेबल दिखाने के लिए उसकी निरंतरता बहुत जरूरी होती है। आप अपने प्रोजेक्ट पे जब आपने कोई भी प्रोजेक्ट या प्लान स्टार्ट कर दिया, उसको रोकिए मत, चलने दीजिए। ऑब्जेक्टिविटी, किसी भी योजना को प्रभावी बनाने के लिए उसके उद्देश्यों से, उद्देश्यों को पहले से ही स्पष्ट और असंदिग्ध शब्दों में बताया जाना चाहिए। स्पष्ट शब्द और असंदिग्ध, संदिग्ध का मतलब क्या होता है? जिन पे हमें शक हो, असंदिग्ध यानी कि जिन पे कोई भी शक ना हो, यानी कि आपने जो कहा है वो बिल्कुल क्लियर हो, कोई संदेह ना करे, है ना। संदिग्ध शब्द क्या होते हैं? एक देश का राजा कह देता है कि सभी के खाते में जो है पंद्रह पंद्रह लाख रुपए आएँगे, लेकिन वो संदिग्ध शब्द है ना, है ना। हमें विश्वास है कि वो राजा है देश का, लेकिन संदिग्ध शब्द है। क्यों है संदिग्ध शब्द? क्योंकि ये चीज पॉसिबल नहीं है। राजा ने कहा, एक तरफ लगता है हमें यार, जब मालिक ने कह दिया, देश के मालिक ने कह दिया होगा तो होगा ही होगा, लेकिन नहीं, अगर वो ये कहता है कि सभी के सभी जो जनधन खाते हैं उसमें जो है आ, हर महीने सौ रुपए आया करेंगे, ये ठीक था, ये हर कोई कहेगा भाई ये संदिग्ध शब्द है, सौ रुपए कोई बड़ी चीज नहीं, आ सकते हैं, <laughs> लेकिन पंद्रह लाख रुपए आना ये संदिग्ध ऐसा मतलब जो है संदिग्ध शब्द है। तो आपके जो उद्देश्य हैं वो बड़े ही स्पष्ट होने चाहिए और असंदिग्ध होने चाहिए, यानी कि उन पर कोई शक ना करे, बड़ी क्लियर होने चाहिए। और मूल्यांकन, मूल्यांकन करना बहुत जरूरी होता है कि जब आप अपने किसी भी तरीके का उपयोग कर रहे हैं, क्या पता उससे कॉस्ट इफेक्टिव कुछ और चीज हो, क्या सर, क्या पता उससे इफेक्टिव कोई और तरीका हो, है ना। तो उसका जो है मूल्यांकन करना बहुत जरूरी होता है। तो यहाँ पर ये पॉइंट जरूर नोट कर लीजिएगा। Basic principle of planning, planning के अंदर बेसिक चार प्रिंसिपल हैं। Participation at all levels, secondary है कंटिन्यूटी, थर्ड है ऑब्जेक्टिविटी और फोर्थ है इवेल्युएशन, यानी कि सभी स्तरों पर भागीदारी, निरंतरता, वस्तुनिष्ठा और मूल्यांकन। ये बहुत जरूरी हो जाता है आपके प्रपोजल के अंदर भी, याद रखिएगा। ये सिर्फ यहाँ या नहीं है, आपके प्रपोजल में भी ये चीज दिखाई देगी। अभी जब हम लिखेंगे इस प्रपोजल को, लिखना सिखाएँगे, तो जो आपके कंटेंट हैं वो इसी हिसाब से बनाए जाएँगे कि वहाँ पर ये सारी चीजें दिखाई दें, वहाँ पर ये सारी चीजें दिखाई भी दें। अब तीसरे स्टेप की ओर चलते हैं, ऑब्जेक्टिव्स के अंदर, यानी कि उद्देश्य। ठीक है, तो उद्देश्य हमारा बड़ा क्लियर होना चाहिए, भाई संगठन क्या हासिल करना चाह, चाहता है ना।
स्कूल छोड़ने वाले बच्चों को व्यावसायिक प्रशिक्षण प्रदान करना, किसानों को सॉफ्ट लोन देना, दहेज हत्या से निपटना। देखिए हमारा एक पर्टिकुलर उद्देश्य होता है, तो क्या हम अपने उद्देश्यों के प्रति समर्पित हैं या नहीं? कई बार होता है हम प्रपोजल सबमिट कर देते हैं, प्रोजेक्ट के लिए हमारा जो है प्रपोजल कंसीडर हो जाता है, लेकिन लास्ट मोमेंट पर हमारा बनता हुआ चेक रुक जाता है। क्यों रुक जाता है? क्योंकि हमारे उद्देश्यों में वो सब्जेक्ट, वो विषय लिखा ही नहीं था। इसका सीधा संबंध आपके जो है ऑर्गेनाइजेशनल एक्टिविटीज से भी है, वहां के ऑब्जेक्टिव से भी है जो आपने अपने एमओयू में लिखवाए थे, जो आपने अपने बायोलॉज में लिखवाए थे। तो आपके बायोलॉज में भी आपका ऑब्जेक्टिव होना क्लियर जरूरी है कि जिस संबंध में आप प्रोजेक्ट अपना दे रहे हैं, जिस संबंध में आप अपना काम करने जा रहे हैं, जिस संबंध में आप अपनी योजनाएं तैयार करने जा रहे हैं, जिस संबंध में आप अपना प्रपोजल तैयार करना जा रहे हैं, वो आपके उद्देश्यों में निहित है कि नहीं है। मैंने माननीय अध्यक्ष महोदय अगर मुझे सुन पा रहे हो तो सर मैं यहाँ बिल्कुल गलत तो नहीं हूँ? माननीय अध्यक्ष महोदय अगर मुझे सुन पा रहे हैं, क्या मैं यहाँ पर गलत हूँ?
नहीं सर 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 नहीं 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 सर सही है।
क्योंकि आ, मेरे ख्याल से आपने भी एक लाइव प्रैक्टिकल देखा है एक ऐसा उदाहरण कि सब कुछ होने के बाद लास्ट में पता लगा जी आपके बायोलॉजी में लिखा ही नहीं था कि आप जो है भिक्षावृत्ति पे काम कर रहे हैं।
हाँ जी जी। नहीं बच्चा वो गए थे भीलवाड़ा वाले, वो गए थे वहाँ।
<laughs> है ना?
हाँ जी जी।
तो होता है, देखिए आपके उद्देश्यों, संगठन क्या हासिल करना चाहता है वो बड़ा जो है आपके उद्देश्यों में भी निहित होना चाहिए, है ना?
हाँ जी।
आपका जो उद्देश्य है, यहाँ पर दोनों तरफ अर्थ निकाल रहा हूं मैं, एक निकाल रहा हूं आपके बायोलॉजी से कनेक्ट करता हुआ और दूसरा निकाल रहा हूं किससे, आपके प्रपोजल से भी, कि आपके प्रपोजल में क्लियर होना चाहिए कि आप उससे क्या पाना चाह रहे हैं। जिस संबंध में आपने वो प्रपोजल बनाया है, जिस संबंध में आप वो प्रोजेक्ट लिख रहे हैं, वो क्या उसका उद्देश्य है, उसका ऑब्जेक्टिव क्या है। अगर आप हेल्थ के बारे में कोई प्रोजेक्ट लिख रहे हैं तो आपका उद्देश्य क्या है कि इस क्षेत्र, इस परिक्षेत्र के, इस कम्युनिटी के लोग हमेशा स्वस्थ रहे, उनको ये फला बीमारी ना हो, है ना, वो कंसीडर हो गया आपका। तो आपका जो टारगेट है वो बिल्कुल निहित होना चाहिए। हम बात कर रहे थे बच्चों की Education के ऊपर, लेकिन हमें क्या समस्या मिली कि वो लोग कंटिन्यू नहीं कर पा रहे हैं अपनी लाइवलीहुड की वजह से, क्योंकि उन्हें पेट पालने के लिए भो, भोजन की वो करनी पड़ती है। अब हम अपने उद्देश्यों में लिख रहे हैं कि हम लोगों के लाइवलीहुड और Education पे दोनों को मजबूत करेंगे। नहीं, उद्देश्य हमेशा संगठित होता है और जो है बिल्कुल पॉइंटेड होता है। हमारा उद्देश्य नहीं बदलना चाहिए, हमारा उद्देश्य है लोगों को शिक्षा देना। ठीक है, उसमें बीच में लाइवलीहुड का चैप्टर आया, हमने उसके लिए सॉल्यूशन निकाल दिया वहां पर, वो अलग चीज है, हमने वहां पर उसका सॉल्यूशन निकाल दिया, वो चीज अलग है। लेकिन हमारा उद्देश्य से हम ना भटके, हमारा उद्देश्य वही रहना चाहिए, है ना, कि हमें उनको जो है शिक्षा प्रदान करनी है। तो ये चीजें रहती हैं। उद्देश्य हमारा जो है थर्ड ऑब्जेक्टिव रहता है। फोर्थ ऑब्जेक्टिव रहता है जो हमारा जो मेन रहता है लास्ट, वो रहता है हमारा आयोजन। यानी कि देखिए ये मेन इसलिए होता है क्योंकि जब आप किसी भी प्रपोजल को वर्क मतलब जो है तैयार करते हैं ना, तो वहां पर क्या-क्या चीजें प्रभावी ढंग से दी जाती हैं, वो आपके जो है संसाधनों को दिखाती है, जो आपने प्लानिंग कर रखी है, उसकी सफलता और असफलता सिर्फ और आयोजन पर ही निर्भर होती है। याद रखिएगा, ये आपका आईना है। जब आप किसी प्रोग्राम को कंडक्ट करते हैं ना, तो वो आपकी जितनी पिछले की तैयारी थी, जो भी आपने अभी तक किया, आपने ऑब्जेक्टिव लिख लिया, आपने प्लानिंग कर ली, सब कुछ कर लिया, लेकिन जब आप आयोजन करते हैं ना, अगर वो आयोजन आपका एज इट इज हो जाता है तो यकीन मानिए कि आपकी प्लानिंग सॉलिड थी, otherwise failure. I think so समय आ, काफी हो गया है, मेरी सेकंड क्लास का टाइम हो गया है, माफ़ी चाहूँगा, हम आ, थोड़ा सा आगे बढ़ गए हैं। मैं पूरा प्रयास करूँगा कि कल हम आ, इसमें अब हमारे पास रह गए हैं कुछ टॉपिक्स, चलिए आज इसको ख़त्म ही कर देते हैं, छः पेज रह गए हैं केवल, ठीक है, इसको ख़त्म कर दें क्योंकि कल से हम लिखना सीखेंगे। तो आयोजन जो रहता है उसके अंदर देखिए वित्तीय जो देखिए इसके बारे में पढ़े थे, आयोजन का अर्थ है कि सबसे प्रभावी सबसे प्रभावी ढंग से पूर्व निर्धारित लक्ष्यों को प्राप्त करने की दृष्टि से संसाधनों यानी कि मानव, माल, सेवाओं और वित्तीय संसाधनों की व्यवस्थित व्यवस्था है ना, और उसका आवंटन। योजना आयोजन में क्या क्या चीज शामिल होती हैं, देखिए निर्धारित लक्ष्यों के आधार पर एक गतिविधि योजना तैयार करना, जो आपके पास निर्धारित लक्ष्य हैं है ना, उनके आधार पर एक गतिविधि योजना तैयार करना भी हमें क्या क्या एक्टिविटीज करनी है। Seeking volunteers for delivering the same है ना, इन सेवाओं को प्रदान करने के लिए स्वयं सेवकों की तलाश करना, ये भी उस आयोजन में बहुत जरूरी होता है। तीसरा, अवैतनिक कर्मचारियों या स्टाफ की भर्ती, और वो भी एक सीमित सीमा तक। जैसे हम कोई प्रपोजल लिखते हैं, हम उसमें दिखा देते हैं भाई हम वृद्धाश्रम चला रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है हमें वहां पर जो है एक हेल्थ, एक डॉक्टर की आवश्यकता पड़ेगी, लेकिन हम उसको परमानेंट दिखा दें तो क्या हमारा प्रपोजल सही है? गलत है। हम उसको क्या दिखाएंगे, हाँ, जी हमारे पास वो मंथली विजिट पर आता है या वीकली विजिट पर आता है। तो अगर हमने वहां पर देखिए, हम वहां पर उसको पूरी सैलरी दिखाकर हम तो सोच लेते हैं भाई हमने अपना प्रपोजल का बजट बढ़ा दिया, लेकिन वो बजट नहीं बढ़ाया आपने, आपने अपने प्रपोजल को कैंसिल करने के लिए उसमें एक जो है ना पिन लगा दी बढ़िया वाली, ठीक है जी। देखिए वहां पर रोज तो किसी का इलाज नहीं होना ना, काउंसलर आएगा, ठीक है, हफ्ते हफ्ते आता है जी, चेक करके चला जाता है, तो उसकी हफ्ते वीकली जो विजिट कॉस्ट है वो आप डालें उसमें। ये सारी चीजें वहां जरूरी आएंगी। मैं आपको बता रहा हूँ कि ये सब चीजें मैं, मैं आपसे डिस्कस नहीं करता अगर जरूरी नहीं होती तो, है ना। वहां पर जब हम डालते हैं कि भाई आ, हमारे पास इतने आ, लोग हैं इस आ, अभियान को चलाने के लिए, और वहां हम सबकी अगर सैलरी डाल देंगे ना तो वो गलत दिखाई देगा। वहां पर हम प्रोजेक्ट हेड के रूप में या Volunteer हेड के रूप में हम किसी की सैलरी दिखा दें, वो ठीक है, हमारा बजट भी हमें दिखाना है, कुछ ना कुछ खर्चा भी दिखाना है, लेकिन वहां हम सभी लोगों को सैलरी में उतार देंगे तो भी गलत है। तो वहां हमें दिखाना होता है कि सोशल वॉलंटियर्स इतने हैं हमारे पास इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए, है ना। तो इसलिए यहाँ पर ये जो seeking volunteers for the delivering the same, ये ये पॉइंट वहां पर ये जरूरी पड़ जाता है आपके पास, है ना। आपने जो गतिविधि योजना बनाई है उसके अंदर सेवक, स्वयं सेवकों की कहाँ जरूरत है, आपको समझ में आ गया कि हम सभी लोगों को जो है ना पेड उसमें नहीं दिखा सकते, पेड वॉलंटियर्स में हमें वहां पर कुछ Volunteer भी दिखाने होते हैं, है ना। जो हमारा वैतनिक स्टाफ है तो उसके हम दिखा सकते हैं भाई हमारे पास वो कैसे हम उसकी स्टाफिंग करेंगे और कैसे वो एक्सटेंड
टू द एक्सटेंट नेसेसरी, वो आवश्यक सीमा तक ही रहेगा सीमित हमारे पास, है ना। और दान के स्वरूप में या बाजार से खरीद कर आवश्यक आपूर्ति की व्यवस्था करना, ठीक है। जो नेसेसरी सप्लीमेंट्स हैं उनकी आप वे ऑफ डोनेशन में या इन काइंड डोनेशन में, या आप कैसे खुद मार्केट से खरीद रहे हैं, लोगों से डोनेशन लेकर खरीद रहे हैं, या फिर डायरेक्टली आपको इन काइंड डोनेशन में वो चीज़ मिल गई है, उसका अरेंजमेंट हम दिखाएँगे उसके अंदर कि हमारे पास क्या क्या संसाधन अवेलेबल होंगे या कितना फंड हमारे पास अवेलेबल है, है ना। और संगठन की उन गतिविधियों के लिए वित्त की व्यवस्था करना जो दान द्वारा समर्थित नहीं है, यानी कि जो चीज़ें दान में नहीं मिल सकती उनको हमें जो है वहां पर वित्तीय व्यवस्था उनके लिए करना, ठीक है। प्रशासन और उसके ओवरहेड्स के लिए, यानी कि जो आपका एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट है या ओवरहेड्स जो है आपके, उसके लिए आपको व्यवस्थाएं करनी होती हैं। एक बार संसाधन प्राप्त हो जाने के बाद उन्हें इस तरीके से समन्वित या इष्टतम उपयोग करना होता है हमें, है ना, और नियंत्रित करने की आवश्यकता होती है कि वे अधिक प्रभावशाली तरीके से वांछित लक्ष्यों की उपलब्धि में सहायक हों। ये ये इंप्लीमेंटेशन में आएगा आपका, जब आप आयोजन करेंगे ना, तो ये वहां पर आता है कि आपको जो भी संसाधन मिले, जो भी फंड्स मिले, आप उसको इतने बेहतरीन तरीके से यूज कीजिए कि सामने वाले को भी वो प्रभावी लगे, है ना, और वो सीमित संसाधनों में ही आपका काम कंप्लीट भी हो जाए, ऐसा ना हो कि वो बजट फिर आपके पास कम पड़ जाए। तो ये आयोजन से संबंधित हमारी जो है ये रूपरेखा हमें देनी होती है, है ना। ये प्रोजेक्ट में आएगा विषय कि आप क्या करेंगे, है ना। तो वहां पर हमें जब हम अपने शब्दों में उन चीजों को लिखेंगे ना, तो वहां पर हमें ये चीजें, इन चीजों का ध्यान रखना है, इन शब्द, ऐसे शब्दों का यूज करना है कि सामने वाले को वो चीज हमारे शब्दों में ही दिखे कि यार हम उसके बजट को इस प्रभावशाली ढंग से यूज करेंगे कि वो संसाधन हमारे पास कम ना पड़े, है ना। यहाँ पर बात करते हैं बजटिंग की। एक बार जब संगठन के उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए आवश्यक संसाधनों की पहचान कर ली जाती है, तब इन्हें मौद्रिक शब्दों में अनुवादित किया जाता है। देखिए, मैंने संसाधनों की पहचान कर ली कि मुझे जेसीबी की जरूरत है, है ना। अब वो जेसीबी थोड़े मांगूंगा मैं किसी से, तो मैं जब अपना प्रपोजल लिखूंगा तो वहां क्या लिखूंगा कि एक जेसीबी जो है किराए पर इतने रुपए में आती है। तो इन्हें मौद्रिक शब्दों में अनुवादित किया जाता है, है ना। These are then translated into the monetary terms. तो हमें इनको मॉनेटरी टर्म्स में जो है कन्वर्ट कर देना। मैं वहां पर ये थोड़े लिखूंगा कि मुझे आप पचास लेबर जो है जरूरत पड़ेगी तो पचास लेबर भेज दीजिएगा, नहीं। वहां पर जब हम प्रपोजल लिखते हैं तो उसकी अनुमानित कॉस्ट लिखते हैं वहां पर कि भाई हमारे यहाँ पर लेबर चार्ज ये है और इसके हिसाब से इसका इतना खर्चा बैठता है, है ना। तो जिन विभिन्न स्रोतों से आवश्यक धन का दोहन किया जा सकता है उनकी भी पहचान की गई है, ठीक है। The various sources from which the necessary funds can be tapped are also identified, यानी कि जो अब जब आप अपना बजट बनाते हैं तो उसमें आपको दिखाना होता है कि भाई ये ये चीजें जरूरी हैं, इसमें इतना इतना खर्चा आ रहा है और हम इतना इतना खर्च यहाँ यहाँ से अरेंज कर सकते हैं, यानी कि पब्लिक फंड हमारे पास इतना है, हम सेल्फ जो है जनरेटेड इतना लगा रहे हैं, ना। और उसमें सभी के सभी जो स्रोत हैं उनको शामिल भी करना होता है, ना, जिनसे किसी विशेष अवधि के दौरान धन जुटाया जाना है, और हमें वो सारे प्रोसेस इन्वॉल्व कर देने हैं। और हमें ये दिखाना भी है कि ये टेन परसेंट जो है कंजप्शन हमारी कब तक हो जाएगी। हो सकता है कई बार क्या होता है फाइनेंसिंग फाइनेंसिंग एजेंसी ना वो वेट करती है आपके वो पहले दो या तीन महीनों के लिए, जिसमें आपने टाइमलाइन दी हुई थी भाई हम तीसरे महीने इसका उद्घाटन करेंगे, उसके बाद क्लास शुरू कर देंगे। तो हो सकता है फाइनेंसिंग एजेंसी आपके उद्घाटन का वेट करे कि यार ये आगे भी बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा, कि या सिर्फ इसने प्रपोजल में लिख के दिया कि टेन परसेंट मैं लगाने वाला हूँ, तो वो टेन परसेंट लगता हुआ दिखना भी चाहिए, यानी कि जो कंटिन्यूटी मैंने बताया ना आपको, वो जरूरी होती है। तो प्रोजेक्ट को आपको जो है, अगर आपने किसी को प्रपोजल दिया है तो उस प्रपोजल को या तो आपका प्री एक्टिवेटेड होना चाहिए, अगर वो प्री एक्टिवेटेड नहीं है तो जैसे ही आपने अपना प्रपोजल सबमिट किया है तो उसमें जो आपने टाइमलाइंस दी हुई हैं, जिसमें जो आपने सॉरी उसमें जो आपने माइलस्टोन्स दिए हुए हैं, उन माइलस्टोन्स पर चलना स्टार्ट कर दीजिएगा। ये बहुत जरूरी होता है। एक बजट इस प्रकार जो है एक गैर सरकारी संगठन की वित्तीय सहायताओं को आकलन करने के लिए एक बजट एक महत्वपूर्ण दस्तावेज याद, याद रखिएगा। बजटिंग ये मेन पार्ट होता है आपके पूरे प्रपोजल का, और ये जो बजट होता है वो आमतौर पर बारह महीनों के लिए बनाया जाता है। मैंने काफ़ी लोगों के जो है प्रपोजल देखे हैं, उसमें जो है उन्होंने आ, साल साल दो दो तीन तीन साल के खर्चे दिखा रखे हैं, पहली साल का ये खर्चा, दूसरी साल का ये खर्चा, तीसरी साल का, ये कभी नहीं होता। ध्यान रखिएगा जब भी आप पूरा बजट बनाते हैं, और कई लोगों ने मंथली लिस्ट बना देते हैं, मंथली इतना खर्चा है, नहीं, प्रपोजल जब हम लिखते हैं, कोई भी हम ग्रांट प्रपोजल जब हम लिखते हैं तो वहां पर जो खर्चा हमें दिखाना वो वित्तीय वर्ष का दिखाना है, यानी कि टोटल एक साल का खर्चा बारह महीने का, ना इससे ऊपर और ना इससे नीचे। याद रखिएगा आपको जो खर्चा दिखाना होता है वो पर्टिकुलर बारह महीने की अवधि का ही दिखाना होता है, ठीक है। भले ही आपका प्रोजेक्ट तीन साल तक चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं, आप अपना सालाना खर्चा दिखाइए उसमें कि भाई सालाना मेरा ये खर्चा लग रहा है, है ना। तो वहां पर जब आपके सेकंड रिपोर्ट सबमिट होगी या उतने की जब आपकी डीपीआर सबमिट होगी तो उस समय ये हो जाएगा भाई ये आपके जो एसेट्स थे वो उनका बजट कम हो गया, अब जी हमारे पास सिर्फ इतना खर्चा लगेगा सालाना हमारा। तो वो हर बार नई शीट आप जमा कर सकते हैं बजटिंग के लिए। लेकिन बजट के लिए जब भी शीट जमा करें, मान लीजिए आप किसी पर्टिकुलर एजेंसी को प्रोजेक्ट भेज रहे हैं, भले ही आपका प्रोजेक्ट तीन साल चार साल पाँच साल का हो, लेकिन उसको बजट हमेशा आप जो है सालाना दीजिएगा। और जैसे अगर वो आपको फाइनेंस करती है तो उसके जो आप ऑडिट्स वगैरह जो उनके पास आप बिलिंग सबमिट करते हैं, उसके साथ आप अपनी नई बजट शीट भी दे सकते हैं, भाई अगले फाइनेंशियल ईयर के लिए आपकी बजट शीट क्या है। ऐसे नहीं कि उसमें खर्चा घट ही रहा हो, सकता है अगले फाइनेंशियल उसमें आपका खर्चा बढ़ रहा हो, है ना। अभी तक तो आप सिर्फ कंस्ट्रक्शन कर रहे थे तो कंस्ट्रक्शन का खर्चा लिया आपने एक साल में, अब जैसी कंस्ट्रक्शन पूरी होगी, अब उन बारह पंद्रह कमरों में कंप्यूटर सिस्टम लगने, तो खर्चा बढ़ा ना अगली साल तो और ज्यादा, क्योंकि जब बारह पंद्रह कमरों में आप पूरी जगह कंप्यूटर कंप्यूटर लगवाएंगे तो खर्चा कंस्ट्रक्शन से बहुत ज्यादा होगा, है ना। आपने शेड बनवा दिया, ठीक है, अब शेड के अंदर आप जब भैंस बांधेंगे तो भैया भैंस तो डेढ़ डेढ़ दो दो लाख के आएंगे ना, शेड बनने में ही डेढ़ दो लाख में निपट गया था पूरा काम आपका। हो सकता है अगला बजट आपका उससे ज्यादा हो सकता है उससे कम भी हो, लेकिन बजट जब भी आप दें वो बारह महीने का ही दीजिएगा। जो भी आप प्रोजेक्ट दे रहे हैं उसमें आप एस्टिमेटेड कॉस्ट जब आपने डालते हैं तो वो ट्वेल्व मंथ की ही होनी चाहिए, उससे कम ज्यादा की मत डालिएगा।
अगर आपका प्रोजेक्ट स्पेशल टाइम फ्रेम के अंदर है कि अभी आपका कंडक्ट है, चल रहा है और वो इतने टाइम में कंप्लीट होने वाला है और उसके लिए आपने अपील की हुई है, ये जो है ना प्रपोजल कई प्रकार के होते हैं, ग्रांट प्रपोजल जो होते हैं या प्रोजेक्ट प्रपोजल जो होते हैं वो कई प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो ऐसे में जो आपका मान लीजिए प्रोजेक्ट आपका छह महीने में खत्म होने वाला है, वहाँ पर हो सकता है कि आपका जो बजट है वो समयावधि के लिए होगा कंप्लीट, भाई छह महीने में खत्म होता है, जैसी बात आप छह महीने का खर्चा मांगेंगे, उसके लिए आप साल का बजट थोड़े दिखाएँगे उसमें। तो उस स्पेशल कंडीशन में ही बजट शीट जो है वो छह महीने या सॉरी बारह महीने से कम की तैयार होती है, ठीक है, स्पेशल कंडीशन में। अदरवाइज आप अगर साल से ऊपर का आपके सारे प्रोजेक्ट हैं जो भी हैं, ठीक है, उसमें आप बारह महीने की ही शीट बना कर देंगे कंप्लीट। यदि गतिविधियाँ विभिन्न अनुभागों या शाखाओं द्वारा की जा रही हैं तो प्रत्येक शाखा को अपने संचालन के लिए एक बजट तैयार करना चाहिए जिससे केंद्रीय स्तर पर समेकित किया जाना चाहिए। याद रखिएगा, मान लीजिए आपका प्रोजेक्ट कुछ ऐसा है कि जो एक या एक से अधिक लोकेशंस पर कंडक्ट होने वाला है, है ना, तो सभी लोकेशंस की शीट अलग-अलग देनी है आपको बजट की, याद रखिएगा। मान लीजिए मैं कहीं पर अपना प्रपोजल जमा कर रहा हूँ, किसका, वृद्धाश्रम का, ठीक है, और मैंने अपने जिले के अंदर तीन अलग-अलग कोनों में तीन वृद्धाश्रम दिए हैं, तो मेरे तीनों वृद्धाश्रम की बजट शीट अलग-अलग होगी और मैं एक फाइनल शीट अपनी संस्था की जो तैयार करूँगा ना उसमें उसको साथ में इंक्लोज कर दूँगा, है ना, फ्रॉम पार्ट ए या from location A, from location B, budget sheet, sheet of location A, budget sheet of location B, budget sheet of location C, और फिर उनको टोटल करके वहाँ मेन वाली शीट में दिखा दूँगा, भाई ये वाला मेरा बजट है टोटल। तो ये याद रखिएगा, जब भी आपको लग रहा है कि भाई आपके वर्किंग जो स्पेस हैं, जो सेक्शंस हैं वो अलग-अलग अगर हैं, तो आपको अलग-अलग जो है सभी की शीट सबमिट करनी है और उसको एक फाइनल उसमें कन्वर्ट कर देना है। ये चीज़ जब हम प्रपोजल राइटिंग करेंगे, जब लाइव इसका डेमो करेंगे, तो मैं आपको बताऊँगा कि कैसे हम इसमें डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस को जोड़ते हैं, ठीक है जी। आय और व्यय यानी कि धन के स्रोत और धन का उपयोग, ये जो पक्ष होते हैं, ठीक है, हमेशा घाटा या अधिशेष दिखाते हुए संतुलित होनी चाहिए, याद रखिएगा। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा जो अपनी जो बैलेंस शीट जो बनाते हैं, जो अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट जब वो डालते हैं तो वहाँ पर ना Profit में दिखा देते हैं उसको। याद रखिएगा, income and expenditure sides should always be balanced showing deficit, या तो आपके उसमें जो है घाटा दिखना चाहिए और सरप्लस। सरप्लस शब्द यूज होता है, मान लीजिए मैंने किस मैं किसी योजना में काम कर रहा हूँ, ठीक है, उसमें एक तरफ इन्वेस्टमेंट है, ठीक है, यानी कि एक तरफ हम कच्चा माल ले रहे हैं, महिलाओं को हमने रोजगार दिया हुआ और वहाँ से हम जो है पक्का माल दे रहे हैं, उसको हमने मार्केट में किसी एजेंसी के साथ हमने टाई अप कर रखा है। तो हमें देखिए दो रुपए का माल है, तैयार हो रहा है, वहाँ पर पचास पैसे उनकी हम कॉस्ट भी दे रहे हैं और वो वहाँ पर जा रहा है तीन रुपए में, तो ऑब्वियस सी बात है वो पचास रुपए हमारे पास Profit के रूप में आया, लेकिन उसको हम Profit में नहीं लिखना कभी भी, याद रखिएगा। उसको नाम देना क्या होता है, सरप्लस का। मैंने कई लोगों की बैलेंस शीट में देखा है Profit, प्रॉफिटेबल Income, ये शब्द लिखा देखा मैंने। अगर आपकी ऑडिट रिपोर्ट में भी प्रॉफिटेबल Income या कुछ लिखा हुआ है शब्द, तो यकीन मानिए वो आपकी पूरी प्रोजेक्ट प्रोफाइल ही गलत बनी हुई है। वहाँ पर शब्द होना चाहिए सरप्लस का। एक बार आप अपनी साज, आज सभी लोग ना अपनी अपनी जो शीट है वो जरूर चेक कीजिएगा, आपकी जो ऑडिट रिपोर्ट है, बैलेंस शीट है, वो जरूर चेक कीजिएगा। और अगर आपके उसमें Profit शब्द कहीं भी यूज हुआ है, कहीं भी Profit शब्द हमारी शीट में होना ही नहीं चाहिए, Profit की जगह सरप्लस डालना होता है हमें। तो अगर आपकी बैलेंस शीट में या आपकी जो ऑडिट रिपोर्ट है उसमें कहीं भी अगर Profit शब्द यूज हुआ है तो समझ लीजिए आपकी पूरी प्रोजेक्ट रिपोर्ट ही गलत बनी हुई है, उसको तुरंत चेंज करवाइएगा, ठीक है। सरप्लस होता है हमारे लिए, संस्थाएँ या तो घाटे में होती हैं या अधिशेष में होती है, यानी कि ये हमारा सरप्लस है जो कि आगे यूज हो जाएगा, है ना। If there is a defect, है ना, अगर यहाँ पर कोई घाटा है तो उसे पूरा करने के स्रोत या व्यय कम करने के उपाय बताए जाने चाहिए, ठीक है। अगर आप अपने उसमें प्रोजेक्ट में दिखा रहे हैं भाई ये इतना घाटा है या, या ये चीजें हमारी जो है घाटे में जाएँगी, तो उसको पूरा करने के लिए स्रोत या फिर उसके जो व्यय को कम करने के उपाय जो है वो भी उसमें आपको मेंशन करने होते हैं एक, एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट के अंदर, याद रखिएगा, ठीक है। जब हम प्रोजेक्ट रिपोर्ट लिखते हैं ना तो वहाँ पर हमें घाटे में दिखाना होता है सब चीज़ों को, ठीक है। और फिर वहाँ सोर्सेज डालने होते हैं कि ये चीज़ें यहाँ से कंप्लीट होंगी हमारी, है ना। A budget should be prepared well in advance, ठीक है। एक बजट को पहले अच्छे तरीके से आपको तैयार कर लेना है और यहाँ पर कुछ अप्रत्याशित या असामान्य व्यय के लिए भी प्रदान करते हुए यथार्थवादी और सटीक होना चाहिए, ठीक है। जो आपके it should be realistic and accurate, जो आपका जो बजट है ना वो रियलिस्टिक होना चाहिए, लगना चाहिए कि हाँ ये रियल है, ठीक है। मैंने देखा लोगों को 25 या 30 बेड का आपने एक प्रोजेक्ट बनाया हुआ, उसमें डेढ़ लाख का खर्चा, सॉरी डेढ़ करोड़ का खर्चा दिखाया हुआ है, वो रियलिस्टिक नहीं लगता है। रियलिस्टिक और एक्यूरेट होना चाहिए आपका बजट, ठीक है। और साथ साथ ना वो आपके जो बैलेंस शीट है उससे भी मैच होना चाहिए। पता लगे आपने आज तक अपने खाते में 10 लाख की ट्रांजेक्शन करनी रखी, आप प्रोजेक्ट बना रहे हैं डेढ़ करोड़ का, ये चीज भी नहीं होनी चाहिए, है ना। तो ये बहुत सारी चीज जरूरी है। एबनॉर्मल एक्सपेंडिचर्स वहां बिल्कुल नहीं दिखाने हैं, है ना। असामान्य व्यय नहीं दिखाना। मैंने काफी लोगों का जो है प्रपोजल मैंने एक बार देखा था किसी का, उसमें फोटोग्राफर का ही चार्ज एक लाख बीस हजार रुपये जोड़ रखा था, भगवान भला करे तुम्हारा, ठीक है। तो गलत है ये, ठीक है, क्योंकि जो काम हमारा फोन से हो सकता है हम उसके लिए फोटोग्राफर दिखाएँ और उसका एक डेढ़ लाख रुपए का बजट दिखाएँ, तो ये तो बेवकूफ़ों वाला काम है। वो प्रोजेक्ट कहीं भी जो है पास ही नहीं होगा, उसे रिजेक्ट कर दिया जाएगा तुरंत, है ना। रेजिंग फंड्स, अब पूंजी एकत्रीकरण की बात करते हैं, है ना। किसी भी परियोजना के विचार को वास्तविकता में बदलने के लिए दानकर्ता एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। किसी परियोजना पर विचार करने के लिए दानदाताओं को प्रभावित करना, परियोजना की व्यवहार्यता के बारे में आश्वस्त करना और अपना सहयोग बढ़ाने के लिए राजी करना, एक परियोजना के लिए धन जुटाना बहुत ज़रूरी होता है। और ये रेजिंग फंड यानी पूंजी एकत्रीकरण का एक हिस्सा होता है। एक परियोजना के लिए धन जुटाने में दो चीज़ें शामिल होती हैं, मैं बता देता हूँ। पहला, दाताओं की पहचान, यानी कि identifying the donors. Potential donors में भी इंडिविजुअल, ये जो पोटेंशियल डोनर्स होते हैं ये इंडिविजुअल भी हो सकते हैं, कॉर्पोरेट सेक्टर भी हो सकता है, इंडस्ट्रियल हाउस भी हो सकते हैं, अदर ट्रस्ट या Organization भी हो सकती है, फंडिंग एजेंसीज भी हो सकती हैं, गवर्नमेंट भी हो सकती है, है ना। The donors should be identified with the respect to availability of the funds with, है ना। इन डोनर्स को जो है इनकी धन की उपलब्धता के हिसाब से इनका, इनको संज्ञान में लेना चाहिए, है ना। And their convictions to a particular social cause, और उनका जो uh, यहाँ पर ये जो लाइन है and their conviction to a particular social cause, देखिए जब हम आइडेंटिफाई uh, करते हैं अपने डोनर को तो यहाँ पर एक चीज़ बहुत ज़रूरी हो जाती है जब जो हमें प्रपोजल में काम आती है। क्या जब हम किसी, मान लीजिए हम एच सी एल को अपना प्रपोजल लिख रहे हैं, हमने हमने जो आज जो सीखा हम इसको ड्राफ्टिंग में लेके गए और हमने सबसे पहला काम किया हमने एच सी एल के लिए लिखना स्टार्ट कर दिया, तो हमें ये भी आइडेंटिफाई करना होता है कि एच सी एल ने उस पर्टिकुलर क्षेत्र में, यानी कि मान लीजिए हमारा प्रोजेक्ट है हेल्थ का, तो उस पर्टिकुलर क्षेत्र में यानी कि हेल्थ के क्षेत्र में, मैं हूं हरियाणा से, तो हरियाणा के अंदर हेल्थ के क्षेत्र में एच सी एल ने क्या क्या कर रखा है मुझे उसके बारे में आइडेंटिफाई करना होता है, और वो आइडेंटिफाई करके मुझे उसके बारे में वहां अपने प्रपोजल में लिखना है कि आपकी ये ये क्रियाकलाप या ये ये गतिविधियां आपकी बहुत ही असामान्य थी और बहुत ही प्रभावशाली थी, ऐसी ही एक योजना हमारे पास भी है। इस तरीके से उसको आ, मर्ज करते हुए, यानी कि उसकी बड़ाई करते हुए और अपनी जरूरत को मर्ज करते हुए फिर प्रपोजल लिखा जाता है। तो दानदाताओं की जो है पहचान, जो आइडेंटिफिकेशन ऑफ द डोनर है वो बहुत जरूरी है, ठीक है। अगर आपकी, देखिए मैं अगर डायरेक्टली किसी को आपको लेटर भेज के कह दूं कि सर मुझे ग्रांट दे दीजिए, फलाना प्रोजेक्ट चला रहा हूं, बड़ा ऑड नहीं लगा। मैं किसी से पास जाऊं, मैं अमिताभ बच्चन जी के पास गया और मैं जाके कह दूं सर मैं एक सखी प्रोजेक्ट चला रहा हूं, उसमें हम महिलाओं को सैनिटरी पैड बांटते हैं, आ, सर मेरे को डोनेशन दे दीजिए, बड़ा ऑड लगा, लगा ना ऑड। मैं वहीं वहां जाऊं, मैं उनको बताऊं कि सर आपने तो मुंबई में फला फला जगह पे महिलाओं के लिए ये काम किए हैं, ये काम किए हैं, आप महिलाओं के प्रति इतना जो है अवेयर रहते हैं उनके स्वास्थ्य के प्रति, और सर ऐसा एक प्रोजेक्ट मैं भी चलाता हूँ जिसमें हम लोग ना महिलाओं को सैनिटरी पैड्स डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, तो क्या आपके यहाँ से कुछ हेल्प हो सकती है? तो दोनों बातों के तरीके के आप समझ जाइए कि कौन सा प्रभावशाली रहा, एक डायरेक्टली अपील वाला या उसको आइडेंटिफाई करने के बाद अपील करने वाला। तो कोशिश कीजिए पहले आप डोनर को आइडेंटिफाई कीजिए और उसका जो पर्टिकुलर जो सोशल कॉज में उनका जो कन्विक्शन है उसको वहां पर नोट नोट जरूर कीजिए। Their conviction to a particular social cause, जो उन्होंने उस पर्टिकुलर सोशल कॉज को आपने वहां पर किया, उन्होंने आपके एरिया में, आपके क्षेत्र में जो भी उन्होंने सोशल कॉज कर रखा है, उस संबंधित सोशल वर्क सोशल टर्म में उन्होंने जो भी अचीवमेंट ली हो, उनको एक बार जरूर वहां पर नोट कीजिए, क्योंकि वो बहुत जरूरी है। इससे क्या है, एक प्रभाव बनता है आपका, है ना।
यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि एक NGO को जो है पर्टिकुलरली किसी एक पर्सन पर या एक एजेंसी पर ही अकेले डिपेंडेंट नहीं होना है। यानी कि जब आप प्रपोजल राइटिंग सीख जाएँगे तो यकीन मानिए सिर्फ ऐसा नहीं कि आपने प्रपोजल उठाया और एचसीएल को भेज दिया। अगर आपको लगता है कि इसी क्षेत्र में जो है टाटा काम कर रही है तो टाटा को भी भेज दीजिएगा। सिर्फ करना क्या, कवर पेज तो बदलना है, हम्म, कवर पेज बदलना है और आइडेंटिफाइंग जो डोनर का ये जो स्टेप है ये चेंज करना है। वहां पर आपने एचसीएल के बारे में लिखा था, यहाँ आप टाटा के बारे में लिख दीजिएगा, लेकिन भेजना टाटा को भी है, है ना। दस पांच जगह भेजेंगे, अगर किसी एक ने कंसीडर कर लिया और मान लीजिए दूसरी जगह से कॉल आ गया तो आप सेम प्लान को या तो आप एक्सपेंड कर दीजिए, बड़ा कर दीजिए, उनको बता भी दीजिए कि सर एक जगह से फाइनेंस मिल गया था तो हमने इस क्षेत्र में तो काम करना स्टार्ट कर दिया है, अब हम फला क्षेत्र में नई ब्रांच और कर रहे हैं, वहां भी करेंगे इस काम को, आप वहां के लिए दे दीजिए। क्योंकि एक ही प्रोजेक्ट के लिए, एक ही क्षेत्र के लिए दो अलग अलग जगह से अगर आप फाइनेंस लेते हैं तो ये धोखा कहलाता है। और ऐसे में अगर किसी एजेंसी को पता लगता है कि आप सेम प्रोजेक्ट को कहीं और से भी फाइनेंस करवा चुके हैं और सेम प्रोजेक्ट के लिए आपने उनसे भी CSR लिया है, तो ऐसे में आपके खिलाफ एफआईआर दर्ज हो सकती है। याद रखिएगा, अगर आप एक ही प्रोजेक्ट को दो जगह C S R zero one के साथ आप एंट्री करवाते हैं तो ऐसे में आपके खिलाफ एफआईआर दर्ज हो सकती है, in case the amount is similar या कंप्लीट अमाउंट अगर आपको वहां से फाइनेंस हुआ है तो, यानी कि आपने साठ परसेंट वहां से भी ले लिया और साठ परसेंट दूसरे से भी ले लिया, तो एक सौ बीस परसेंट हो गया ना भैया, फिर तो ये धोखा हुआ किसी एक के साथ। आपने एक से साठ परसेंट लिया, दूसरे से चालीस परसेंट लिया, वो चलेगा, भले ही आपने एक दूसरे को ना बताया, कोई बात नहीं। आपका साठ परसेंट बजट टाटा दे रहा है और चालीस परसेंट बजट रिलायंस दे रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप दोनों से साठ साठ परसेंट लेंगे तो भी गलत है, और अगर एक ने सौ परसेंट दे दिया, आप दूसरे से भी सौ परसेंट ले लें सेम लोकेशन के लिए तो भी गलत है। तो ऐसे में संस्था ब्लैकलिस्ट हो जाती है और उस पर एफआईआर भी दर्ज हो जाती है, ये याद रखिएगा। चलिए जी, इन आ, सभी स्टेप्स का आपको याद रखना है, ठीक है जी। जब भी आप दाताओं के साथ संवाद करें, ठीक है, तो ये संवाद आपका जो है आम साधन, यानी कि जो नॉर्मल जो हमारा आ, जो कम्युनिकेशन बिहेवियर होता है, जो मीन होता है, वो होता है पोस्ट। आप डायरेक्टली पोस्ट के साथ डाल सकते हैं, आप जो है पर्सनल विजिट भी करके आ सकते हैं, है ना, व्यक्तिगत यात्राओं के साथ, विज्ञापन के माध्यम से, ठीक है। समाचार पत्र या पत्रिकाओं में पंपलेट, हैंडबुक, हैंडबिल, इनके माध्यम से आप संस्थाओं के साथ, दाताओं के साथ अपना संचार शुरू करते हैं, ठीक है। प्रारंभिक जो संचार होता है वो बड़ा संक्षिप्त होता है, लेकिन विश्वसनीय और प्रेरक होना चाहिए आपका। जो आपका प्रारंभिक संचार हो, जब भी आप जो है फंडिंग एजेंसी से जब भी आप कोई मैसेज करें, मेल करें, तो बड़ा संक्षिप्त होना चाहिए, है ना, लेकिन जो है बिल्कुल बिलीवेबल होना चाहिए, है ना। जो आपका कम्युनिकेशन बिहेवियर है वो बड़ा पर्सनल होना चाहिए, है ना, कन्विक्सिंग होना चाहिए आपका। और इच्छुक दाताओं को विस्तृत प्रस्ताव डाक द्वारा या व्यक्तिगत रूप से भेजा जा सकता है। देखिए, मैंने आपको बताया ना, प्रारंभिक संचार संक्षिप्त, यानी कि जब आप पहली बार उसको कोई नोटिफिकेशन डालेंगे ना, तो आपको डायरेक्टली प्रपोजल नहीं भेजना अपना, याद रखिएगा। हम प्रपोजल राइटिंग क्यों सिखा रहे हैं आपको, क्योंकि उसका यूज करना भी सही तरीके से आना चाहिए आपको। सबसे पहले जब आप एक प्रपोजल लिखते हैं ना, तो उसका एक जो है ना एक संक्षिप्त रूप तैयार होता है जिसे कहा जाता है कंसेप्ट नोट। क्या नाम दिया जाता है उसको? कंसेप्ट नोट। तो एक कंसेप्ट नोट आपको पहले अपने डोनर के पास भेजना है, ठीक है, जिस भी माध्यम से आप भेज रहे हैं, डाक से, मेल से। और जब जो व्यक्ति इच्छुक है, जिसने अपना इंटरेस्ट उसमें शो किया, उसको फिर आप जो है विस्तृत डाक से भेजिएगा। आप जो विस्तृत रिपोर्ट है आपकी, यानी जो प्रपोजल है आपका, डिटेल प्रपोजल, वो आप या तो डाक से भेजिएगा या फिर व्यक्तिगत रूप से आप उनको, अगर उन्होंने बुलाया है आपको रिप्रेजेंट करने के लिए या जमा करने के लिए, तो आप उस माध्यम से आप उनके पास जाइएगा। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जब भी आप प्रपोजल किसी को सबमिट करते हैं, कोई भी प्रपोजल आप लिखते हैं, तो उस प्रपोजल के साथ साथ ना उसका एक कंसेप्ट नोट भी लिखना है आपको, जो कि सिंगल पेज से लेकर दो पेजों का हो सकता है। आपका जो कंसेप्ट नोट है वो सिंगल पेज या दो पेजों का हो सकता है, एक या दो पेज, दो पेज से अधिक का नहीं होता कंसेप्ट नोट। तो कंसेप्ट नोट भी प्रपोजल के साथ साथ लिखा जाता है, याद रखिएगा। जैसे हम कोई भी चीज खरीदे तो उसके साथ एक हैंडबुक आती है ना, यूजर बुक, यूजर गाइड, तो ऐसे ही हर एक प्रपोजल के साथ एक कंसेप्ट नोट होना चाहिए। अगर सामने वाला व्यक्ति आपके प्रपोजल को पढ़ने में कुछ नहीं तो कंसेप्ट नोट से पता कर सके कि भाई आप क्या उससे कहने वाले हैं या आप क्या डिलीवर करने वाले हैं, है ना। प्रिपेयरिंग प्रोजेक्ट प्रपोजल, आप जब भी परियोजना प्रस्ताव तैयार करते हैं, आमतौर पर बड़ी फंडिंग एजेंसियों को, जैसे कि सरकार, विदेशी एजेंसियां और बड़े औद्योगिक घरानों को आप स्वयं के प्रारूप में परियोजनाओं के बारे में जानकारी की आवश्यकता होती है। हालांकि वे कई बार इस काम, यह काम NGO पर छोड़ सकते हैं। इसके अलावा यदि गैर सरकारी संगठन ने एक विस्तृत परियोजना प्रस्ताव तैयार किया है तो यह वित्त पोषण एजेंसी के प्रारूप में जानकारी प्रस्तुत करने में सहायक होगा। यानी कि जो भी आपका इन्फॉर्मेशन है ना, वो वहां तक सबमिट हो जाती है, क्योंकि जब आ, कोई भी एजेंसी अगर आपको फाइनेंस कर देती है ना, तो उसके जो डिटेल्स उनको भरनी होती है अपने CSR में जो उसको चढ़ाना होता है ना, तो वो वहाँ पर आपका जो डिटेल प्रोजेक्ट प्रपोजल है वो बड़ा काम आता है। तो ये तैयार करना भी बहुत ज़रूरी होता है। आप अपना प्रपोजल जो तैयार करते हैं ना, इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। ये सिर्फ आपके आपके काम का नहीं होता, ये उन एजेंसियों के काम का भी होता है। इसलिए प्रपोजल आपसे मांगा जाता है, प्रोजेक्ट प्रपोजल इसलिए आपसे मांगा जाता है। कंपनी अपने एडवर्टाइजमेंट में, अपनी मीटिंग्स में, अपने आ, जो डॉक्यूमेंटेशन उसमें मेंटेन कर सके भाई आज संस्था कंपनी ने फला क्षेत्र में ये काम किया, क्योंकि वहां पर आपका प्रपोजल लिखा हुआ और उसमें उस, आपने मेंशन कर रखा अपने टाइमलाइन के अंदर कि इस टाइमलाइन में आप ये काम निपटा देंगे, तो वो ऑलरेडी उनके प्रोफाइल के साथ चलता जाता है कहीं ना कहीं, है ना। तो उनके लिए भी बहुत ज़रूरी होता है वो। एक, एक परियोजना प्रस्ताव में समस्या के संगठन की विश्वसनीयता पर पर्याप्त जानकारी होनी चाहिए, है ना। There should be a sufficient information on the credibility of the organisation. संस्था की विश्वसनीयता याद रखिएगा। मैंने आ, ये लाइन यहाँ पर ज़रूर मेंशन की, उसका एक कारण था, मैं उसको ज़रूर शेयर करना चाहूँगा। काफ़ी लोग अपना प्रपोजल भेजते हैं और अच्छा प्रोफाइल है उनका, अच्छी लेन देन है, सब कुछ अच्छा है, लेकिन उनका प्रपोजल पास नहीं होते कई बार। और इस चीज़ को जब मैंने एक बार प्रैक्टिकली नोट किया तो मुझे पता लगा, जैसे हमारी संस्था में पाँच या चार मेंबर हैं, ऑन बोर्ड मेंबर जिन्हें हम बोलते हैं ना, संस्था की मुख्य कार्यकारिणी के व्यक्ति, उनमें से दो लोगों के सिविल खराब थे। उन्होंने पर्सनली कहीं लोन लिया होगा, उसको नहीं भरा, तो उनके सिविल खराब थे। कई बार ये चीजें यहाँ पर दिक्कत दी जाती हैं।
तो इसलिए मुझे ये लाइन मैंने स्पेशली अलग से ऐड करी थी, ठीक है, इसलिए मैंने इसको बी या डी पॉइंट नहीं दिया था। ये मैंने अलग से इसलिए नोट करी थी क्योंकि कई बार जो है आप अपना जब प्रपोजल देते हैं तो वहाँ पर आपको संस्था के बारे में या अपने प्रोजेक्ट प्रपोजल के बारे में एक सफिशिएंट इंफॉर्मेशन ज़रूर देनी होती है जो कि संस्था की क्रेडिबिलिटी को जो है दर्शाए, संगठन की विश्वसनीयता, है ना, वो ज़रूर होनी चाहिए आपके प्रोजेक्ट उसमें, है ना। और समाधान खोजना क्यों आवश्यक है वो भी, है ना, भाई जिस प्रोजेक्ट पे आप काम कर रहे हैं, जिस प्रॉब्लम को आप रिजॉल्व करना चाह रहे हैं वो क्यों ज़रूरी है। अगर वो नहीं भी करें तो कुछ फर्क नहीं पड़ेगा समाज के ऊपर, नहीं, जो फर्क पड़ रहा है वो वो बताना भी जरूरी होता है कि भाई वो क्यों जरूरी है, उस प्रोजेक्ट पे काम करना क्यों जरूरी है, why this project is compulsory, है ना। और फिजिबिलिटी, कार्यक्रम की व्यवहारताएं जो रहती हैं, रिसोर्सेज रिक्वायर्ड, अचीवमेंट्स मेड, अभी तक जो आपकी अचीवमेंट्स वगैरह हैं वो सारी चीज़ें मेंशन करना बहुत ज़रूरी है। कार्यक्रम की व्यवहारताएं ज़रूरी हैं, आवश्यक संसाधन बताने ज़रूरी हैं, है ना। अभी तक की जो आपकी उपलब्धियां हैं वो सारी चीज़ें बतानी ज़रूरी हैं। जो परियोजना प्रस्ताव आप तैयार करते हैं उसमें इस सारी चीज़ों को मेंशन करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो I think so हम अपना माइंड मेक कर चुके हैं कि हमें आ, कितना क्या और कैसे हमें जो है अपने प्रोजेक्ट के अंदर आ, संकलन डालना होता है। तो आज के लिए बस इतना ही। कल मिलते हैं शाम को छः बजे अपने अगले विषय में। और कल हमारे जो टॉपिक रहेंगे वो रहेगा, कल मैं आपको बताऊंगा एक स्पेसिमेन, यानी कि मैंने आपको बताया ना एक खाका, जैसे एक रेज्यूम का एक खाका होता है, एक बायोडाटा का, वहाँ पर नाम, father's name, date of birth, है ना, सेक्स, जेंडर और एड्रेस, है ना, क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस, ये ये सब चीज़ों का एक कॉलम बना हुआ होता है ना। तो ऐसे ही मैं एक स्पेसिमेन के बारे में कल हम डिस्कस करने वाले हैं कि एक प्रोजेक्ट प्रपोजल फॉर्मेट का स्पेसिमेन क्या होता है, कहाँ पर हमें क्या चीज़ें डालनी है और किस सीरीज में रहेंगी वो चीज़ें। और साथ ही साथ जब हम प्रपोजल राइटिंग की बात करते हैं तो उसकी प्रिपरेशन में हमें किस किस चेकलिस्ट की आवश्यकता होती है, यानी कि जब हम प्रपोजल लिखने वाले हों तो हमारे पास क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए। और कल जब ये चीज़ें, ये चेकलिस्ट जब आपको बताई जाएगी तो यकीन कीजिएगा कि परसों आपको इस चेकलिस्ट के हिसाब से अपने आप को तैयार करके आना है, याद रखिएगा। जब आपको कल ये चेकलिस्ट बताई जाएगी, इस चेकलिस्ट के हिसाब से आपके पास अपनी संस्था के जो जानकारियां वो एकत्रित करके लेके आनी है, फिर हम आगे बढ़ पाएंगे। क्योंकि हम कल जो खांचा, हम जो हम खाका इसका बनाएंगे, स्पेसिमेन जिसकी हम बात करें, जब उस स्पेसिमेन में हम जब जानकारियां फिट करेंगे ना, तो वो जानकारियां आपके पास पहले से तैयार होनी चाहिए। तो कल हम स्पेसिमेन के बारे में बात करेंगे कि हम कैसे एक खाका तैयार करते हैं एक प्रपोजल का। एक खाका का मतलब समझते हैं आप, एक इंडेक्स फाइल है वो, यानी कि पूरी किताब को आपने इंडेक्स से पढ़ लिया है ना। तो प्रोजेक्ट प्रपोजल को लिखने का जो पार्ट है ना, वो फोर्टी परसेंट यही कंप्लीट हो जाता है स्पेसिमेन पर। अगर आपके पास स्पेसिमेन है, समझो चालीस परसेंट आपने प्रोजेक्ट लिखना सीख लिया, अब रह ही क्या गया उसके अंदर, सिर्फ शब्द ही तो डालने अपने, है ना। आपने ग्राउंड तैयार कर दिया है।
आपने जो है स्पेसिमेन का मतलब होता है कि फोर्टी परसेंट काम आपका खत्म हो गया है, अब सिर्फ उसके अंदर जो है अपना मटेरियल डालना है और बस उसको अरेंज कर देना है। छुट्टी। अरेंजमेंट भी जरूरी होता है, अरेंज करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि जब आप अपने फॉन्ट्स, डिजाइन्स इन पर काम नहीं करते हैं तो ट्वेंटी परसेंट वो कमी भी छूट जाती है, तो थोड़ा सा उस पर भी हम ध्यान देंगे। तो कल हम बात करने वाले हैं स्पेसिमेंस की। तो उम्मीद करता हूं कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी और कल हम मिलने वाले हैं हमारे स्पेसिमेन सब्जेक्ट के साथ। आपकी कॉपी और पेन तैयार रखिएगा। माइंड मेरे ख्याल से आपका मेकअप हो चुका होगा कि हमें किस किस डायरेक्शंस में चलना है। अब मैं इस, क्योंकि मीटिंग का टाइम अब बहुत ज़्यादा हो गया है, हालांकि इस छः से सात के लिए कहा गया था, लेकिन आपको मैं ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि हमारा मेन पर्पस क्या है, प्रोजेक्ट लिखना। सिर्फ इस ज्ञान से बात नहीं बनेगी ना, प्रोजेक्ट लिखना, लाइव आप लिख सकें, मैं आपको लिखवाऊं, आप अपनी संस्था की जानकारी अपने शब्दों में लिखें, तब लिखना सीख पाएंगे, जिसे कहते हैं प्रैक्टिकल क्लास। वो प्रैक्टिकल क्लास के लिए इस थ्योरिकल क्लास को आज खत्म करना जरूरी था, इसलिए आज समय मैंने आपका ज़्यादा लिया, उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। अब मैं माननीय अध्यक्ष महोदय को ओवर करना चाहूँगा। माननीय अध्यक्ष महोदय जी, ओवर टू you. और कल से हम जो है प्रपोजल राइटिंग करना स्टार्ट करेंगे और एक प्रैक्टिकल सब चीज़ें रहेंगी।
सर धन्यवाद सर। हाँ
बिल्कुल
सर धन्यवाद। सर मैं एक बात आपसे परमिशन लेना चाहूंगा कि सर आपने जैसे बताया कि भाई हमारी ऑडिट रिपोर्ट में, तो सर देखिए कि मैं कुछ आउट ऑफ वे एक ही बात बोलनी है, ज्यादा नहीं, क्योंकि सर देखिए जो संस्था काम कर रही है किसी उसमें, वो जब आगे हम प्रोजेक्ट लगाएंगे ना तो सर उसमें वो एक्सपीरियंस मांगते हैं और हमने एक्सपीरियंस है नहीं अभी।
हम्म
तो मेरा अगर ये अगर आप कहें तो भाई इनसे ये कहें कि भाई आप जो बैलेंस शीट डलवाएं बनवाएं उसमें उस काम को जरूर डलवा लें अपने उसमें बायोलॉजी में वो हो, और बायोलॉजी में जरूर पहले होनी चाहिए कि आपके बैलेंस शीट में जरूर वो आ जाए जिस काम को आप इस साल में करना चाह रहे हैं।
हम्म। अ, नहीं सर, यहाँ पर मैं थोड़ा सा सुधार करना चाहूँगा।
क्योंकि है? हाँ हाँ, मैं शायद सर क्लियर नहीं कर पा।
एक्चुअली क्या होता है, एक्चुअली क्या होता है, मेरे पास अभी एक संस्था वाले आए थे, मैंने बताया था ना अभी कुछ CSR की डीलिंग चल रही थी, तो उन्होंने क्या किया, उनके बायोलॉजी में लिखा हुआ था कि महिला सशक्तिकरण का काम करेंगे।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ।
प्रोजेक्ट उन्होंने दिखा रखा है कि महिला सशक्तिकरण के प्रोजेक्ट पे चाहिए फाइनेंस उनको।
हाँ।
उनकी ऑडिट रिपोर्ट में दिखा रखा है उन्होंने कि भाई हमने महिला सशक्तिकरण में पिछले साल साढ़े चार लाख रुपए खर्च कर रखे हैं।
हाँ। अच्छा।
उन्होंने कहा जी एक्टिविटी प्रोफाइल दिखाना।
हम्म।
सर एक्टिविटी प्रोफाइल में एक कंप्यूटर सेंटर के अलावा कुछ नहीं चला रहे थे वो। अब बताओ क्या करोगे इसका।
वो तो अब नहीं, वो तो सर सब कुछ अब देखिए अगर आपने मैनेज करना है तो वो सब कुछ सब कुछ मैनेज करना पड़ेगा ना सर, वो तो सब कुछ देखना पड़ेगा।
<laughs> सर देखिए, अगर अगर किसी व्यक्ति ने वाकई में काम करा है ना उस क्षेत्र में, तो वो खर्चा ऑटोमेटिक दिखाएगा, उसको कहने की जरूरत ही नहीं है कि उसको ऑडिट में दिखाना है।
हम्म। हाँ।
उसे पता है कि ये जो पांच हजार रुपए की ट्रांजेक्शन मैंने की थी, ये उस दिन की थी जिस दिन मैंने महिला वाला कार्यक्रम किया था, तो ऑब्वियस सी बात उसके ऑडिट में आ ही जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक ठीक। और सर एक चीज जो अभी आप सर Profit एंड लॉस की बता रहे थे ना कि सर अब उसने एक ने उसे अपने NGO में Profit लिख दिया था लॉस के लिए।
Profit लिखा हुआ, बिल्कुल।
हाँ तो सर देखिए जो मैं अपनी बैलेंस शीट की बात बता रहा हूँ सर सर देखिए क्योंकि इतना रटा हुआ है मैंने देखी नहीं तो इसमें जैसे हमारा खर्चा ज्यादा हो गया खर्चा ज्यादा हो गया तो हमारे जो मेरा जो सीए है वो लिख देते हैं excess of expenditure over income
हम्म हम्म, जी। हाँ।
है तो देखिए surplus excess of expenditure over income तो क्योंकि ये थोड़ी लैंग्वेज है क्योंकि मैं हाँ घा, घाटा हो गया ना सर।
हाँ। बिल्कुल। वो घाटा है सर, वो घाटा है सर। अगर आपके पास कुछ बच गया होता ना, जो आपकी इन वाली जो शीट है और आउट वाली जो शीट है ना, मान लीजिए ज्यादा पैसा आपके पास आया है और खर्चा आपने कम दिखाया है, तो उसको हम Profit नहीं लिखेंगे, उसको हम लिखेंगे सरप्लस में।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ सर तो उसमें नहीं सर वही है। और जैसे मेरे पास किसी किसी मैं बैलेंस शीट में excess of income over expenditure वो एक्सेस शब्द लिख रहा है मेरे उसमें। मैं सर पिछले मैं पच्चीस साल पच्चीस छब्बीस साल हो गए उसी ऑडिटर के पास मेरे पास।
जी।
तो मैं क्योंकि हर साल इसी बात पे बहस होती है ना उससे मैंने कि सर
नहीं नहीं सर, आपने आपने मेरी बात को आ, मैं बता रहा हूँ, आप अपनी जगह सही कह रहे हैं बिल्कुल। मैंने जहां पर कहा मैं वो चीज एक्सप्लेन कर रहा हूँ।
हाँ।
जब व्यक्ति आईटीआर भरता है ना, वहां पर उन्होंने Income में दिखाकर,
हाँ। अच्छा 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 अच्छा।
वहां Income दिखाकर और आईटीआर फाइल करवा रखी है, वो गलत है।
अच्छा अच्छा वो वो तो गलत है सर फिर इन
वो पीएलएन सीट जो हम बनाते हैं ना, उस पीएलएन शीट में जो उसके आईटीआर के साथ लगी हुई है ना, वहां पर हमें Profit शब्द का यूज करना ही नहीं है।
हाँ हाँ उसमें तो थोड़ा वो गलत है वो।
वहां सरप्लस या जो आप वर्ड बता रहे हैं वो लाइन यूं क्यों लिखी जा सकती है।
हाँ हाँ वो है excess of income over expenditure excess of expenditure over income. तो ये सर ये इनके ऑडिटर्स की कुछ लैंग्वेज होती है इसलिए।
ये टेक्निकल लैंग्वेज होती है, लेकिन इनका नॉलेज होना चाहिए सर, हम बताएंगे तभी तो इनको समझ में आएगा कि क्या लिख रहे हैं भाई।
हाँ हाँ नहीं सर इसीलिए इसीलिए सर मैंने जैसे आपने कहा ना मैंने तुरंत उसको पॉइंट आउट कर लिया था अपने पास है पॉइंट आउट करके इसीलिए मैंने उसको मैंने कहा मैं सबसे लास्ट में जरूर क्योंकि सभी साथी सुन रहे हैं तो वो भी अपनी बैलेंस शीट को चेक कर लें कोई ऐसी लैंग्वेज ना हो कि आगे उनको CSR या गवर्नमेंट प्रोजेक्ट में मिलने में कोई दिक्कत हो।
बिल्कुल बिल्कुल
और देखिए सभी साथी जिनके पास एटीजी ट्वेल्व ए हो अभी भी मैं उनको रिमाइंड करा दूं कभी कुछ साथी क्या करते हैं जिसके पास एटीजी ट्वेल्व ए है वो साथी अपनी आईटीआर सेवन भरवाएंगे अपने सीए से आईटीआर सेवन और जिसके पास एटीजी ट्वेल्व ए नहीं है वो आईटीआर फाइव भरवाएंगे।
बिल्कुल।
कई अब के हम मैं, मैंने क्योंकि NGO Mahasangh में सर बैलेंस शीटों में देखा आईटीआर है मगर फिर भी उनकी वो भर ओ सॉरी एटीजी ट्वेल्व है आईटीआर फाइव भर दी तो सर आगे ऑब्जेक्शनेबल हो जाएगी क्योंकि उनके पास आपके जो एटीजी ट्वेल्व है जब आप इसको रिन्यू परमानेंट के लिए जाएंगे आपको साथ दिक्कत हो जाएगी।
बाय रखिए। बिल्कुल बिल्कुल।
है तो सभी साथी आप सबने का समय काफी हो चुका है बात तो क्योंकि आपके उसमें से जो मुझे लगा कि भाई इसमें थोड़ा सा सुधार करना चाहिए लोगों को पता होना चाहिए इसलिए मैंने अपनी बात को कहा। समय ज्यादा हो गया है कल फिर मिलते हैं सभी लोगों को नमस्कार शुभ रात्रि।
सभी को बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए। और मैंने आपको बताया था कि क्वेश्चन आंसर सेशन जो भी रहता है वो आप ग्रुप में डायरेक्टली डालिएगा। ग्रुप में मैं आपके जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको बिल्कुल रिजॉल्व करूंगा।
हाँ जी।
Twenty four into seven services available रहेंगी आपके उस ग्रुप में।
तो आप अपनी प्रॉब्लम वहाँ इंडिकेट कर सकते हैं और समय रहते उसका जवाब आपको मिल जाया करेगा। क्योंकि यहाँ पर हम लिमिटेड सेशन है छः से सात बजे का। आज मैंने थोड़ा सा लंबा खींचा उसको क्योंकि आज हम इस सेशन को ख़त्म कर देना था, क्योंकि अब हम कल से प्रपोजल राइटिंग पर आएंगे, एक लाइव डेमो पर, कि आप भी लिखना सीखें उधर और मैं आपको लिखवाना सिखाऊं। क्योंकि जब आप लिखना सीख जाएंगे फिर तो कुछ दिक्कत है ही नहीं, समझ लीजिए पूरी थ्योरी काम आ गई आपके। जब आप प्रैक्टिकल में सक्सेसफुल हैं तो समझो थ्योरी आपकी कामयाब है। तो आज थ्योरिकल सेक्शन मैंने पूरा खत्म कर दिया, कल हम लाइव प्रैक्टिकल सेशन पे चलने वाले हैं, तो उसके लिए अपने आप को आप तैयार रख लीजिएगा। सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। शुभ रात्रि, जय हिंद, जय भारत।
धन्यवाद।
Thank you sir, thank you so much.
Thank you to all of you. Good night, have a nice day.